पर हम पहुंचे, पहुंचे ऑर्गेनिक Chemistry में, वो डेफिनेशन क्या है? हाइड्रोकार्बन के ऊपर है। That definition lies on, relies on the concept of hydrocarbon and the definition was the study of hydrocarbons and their derivatives. यहां से हमने पिछली क्लास स्टार्ट की थी कि भाई हाइड्रोकार्बन्स और उनके डेरिवेटिव्स की स्टडी को हम ऑर्गेनिक कहते हैं, और हाइड्रोकार्बन की हैसियत बिल्कुल एक रूट की तरह की है, और रूट में से जिस तरह से स्टेम और फिर ब्रांचेस आती हैं, लीव्स आते हैं, बिल्कुल इसी तरह हाइड्रोकार्बन्स की ही रिएक्शंस में हम मल्टीपल कंपाउंड्स फिर फॉर्म करते चले जाते हैं। तो हाइड्रोकार्बन्स की जो हैसियत है वो ऑर्गेनिक Chemistry में एक रूट की हैसियत है। तो हमने डेफिनेशन लिखी थी, what are hydrocarbons? Those compounds which contain carbon and hydrogen only, those compounds which contain carbon and hydrogen only. ये डेफिनेशन ओनली का वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट था, मैंने तुम लोग को बताया था कि अगर यहां पर आप ओनली का वर्ड मेंशन नहीं करते हैं तो ये डेफिनेशन इनकम्प्लीट रहेगी। उसके बाद बच्चों हम लोगों ने वो फ्लो चार्ट डिस्कस, डिस्कस किया था जिसके ऊपर हम लोग बेस करके अपना सिलेबस कवर कर रहे होंगे। तो हाइड्रोकार्बन्स में we have to talk about the classification of the hydrocarbons, and hydrocarbons are classified into saturated and unsaturated variety. और फिर डेरिवेटिव की जो क्लासेस हम पढ़ेंगे उसमें अल्कोहल, हेलो हेलोअल्केन्स, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर, ये ग्रुप्स हमने पढ़ने हैं। उसके बाद हम आ गए थे हाइड्रोकार्बन की बेसिक क्लासिफिकेशन पर। तो हमने कहा था hydrocarbon are basically classified into two types, saturated और अनसैचुरेटेड। और बेटा हमने इसको किस कॉन्सेप्ट से समझा था कि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड का जो कॉन्सेप्ट है वो कार्बन की वैलेंसी पर है। कार्बन की भूख कितनी थी? चार, चार बॉन्ड्स की भूख थी। कार्बन को हमेशा चार बॉन्ड बनाने हैं, लेकिन मैंने बताया था कि भाई आपको भूख जो है या तो बिरयानी खा के भी भर सकते हैं और उबली हुई लौकी की भुजिया खा के भी भर सकते हैं। तो अगर बिरयानी खा के पेट भरेगा तो पेट भी भरेगा और मजा भी आ जाएगा, सेटिस्फेक्शन मिल जाएगी। और अगर लौकी की उबली हुई भुजिया खा के पेट भर रहा है तो पेट तो भर जाएगा लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं आएगी। बिल्कुल इसी तरह से कार्बन एटम जब सारे बॉन्ड सिंगल बनाता है, तो मैंने बताया था कि ये बिरयानी खाने के मुतरादिफ है, this is just like eating biryani. क्यों? क्योंकि कार्बन जब चार सिंगल बॉन्ड बनाता है तो सारे बॉन्ड मजबूत होते हैं और कार्बन स्टेबल हो जाता है। तो ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन के सारे बॉन्ड सिंगल थे उनको हमने सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का नाम दिया था। जबकि ऐसे कंपाउंड जिनमें एटलीस्ट एक डबल बॉन्ड भी आ जाए, और मैं तुम लोग को मेंशन किया था कि डबल बॉन्ड जो है उसमें जो दूसरा डंडा है ना, पहला डंडा नहीं दूसरा डंडा, ये एक वीक डंडा है, ये एक वीक लिंक है और ये मजबूरी में बन रहा है, जब कोई नहीं मिला तो मजबूरी में कर लिया। तो इसलिए अगर किसी भी हाइड्रोकार्बन में डबल बॉन्ड आ जाता है कार्बन कार्बन का एक भी, तो इसका मतलब ये है कि वो सेटिस्फाइड नहीं है और वो हाइड्रोकार्बन अनसैचुरेटेड कहलाते थे। ये हमने सब कुछ लास्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ है। फिर सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में जो एग्जांपल हमने डिस्कस की थी वो थी अल्केन की। अल्केन में अल्क और एन दो अलग वर्ड्स हैं। अल्क कहते हैं कार्बन चेन को, एन कहते हैं सिंगल बॉन्ड को। तो जब कार्बन चेन में सारे बॉन्ड सिंगल हो, the class is called alkane. और जब कार्बन चेन में एक भी डबल बॉन्ड आ जाए तो फिर ईन कहलाती है, alkene, carbon chain with double bond. जरूरी नहीं कि सारे डबल बॉन्ड हो, एक भी डबल बॉन्ड आ जाएगा तो वो क्लास क्या बन जाएगी बच्चों? एल्कीन बन जाएगी। यस और नो, इज दैट क्लियर बच्चों?
Yes, sir.
ये सारी बात
Yes, sir.
Yes sir.
क्लास की रिकॉल कर रहे हैं। फिर हमने बताया था कि जो हमने नेमिंग पर बात करनी है ऑर्गेनिक कंपाउंड की, तो उसके अंदर क्या नेमिंग का तरीकेकार है, तो अल्केन, अल्कीन, अल्केनोल, फिर अल्केनोइक एसिड, अल्केनोएट। ये अल्क के साथ ओइक एसिड, अल्क के साथ ओएट, अल्क के साथ ओल, अल्क के साथ एन, अल्क के साथ ईन। ये अल्क क्या है? कार्बन चेन है। अब कार्बन चेन में जब ओएच जुड़ गया तो ये ओल बन गया, अल्कोहल। कार्बन चेन में जब कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ गया, सीओएच जुड़ गया, ये अल्केनोइक एसिड बन गया। जब कार्बन चेन में सीओओ ग्रुप आ गया था तो ये जो है वो एस्टर ग्रुप बन गया था। ये सारी बातें हमने की थी। उसके बाद हमने आइडेंटिफाई भी आपसे करवाया था। अवेज भाई याद होगा कि अगर आप पहले कंपाउंड को देखते हैं आपको हाइड्रोकार्बन नजर आता है, सारे बॉन्ड सिंगल नजर आते हैं, आपने कहा था अल्केन है। आप दूसरे कंपाउंड को देखते हैं उसमें कार्बन हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं, लेकिन आपको साथ में यहाँ ओएच नजर आता है, आप कहते हैं ओएच किसमें आता है बच्चों? बोलते जाना है। अब्दुल्ला अशफाक मुंह में आलू तो नहीं फंसा हुआ, बोलना पड़ेगा भाई,
Alcohol.
Alcohol.
अल्कोहल में।
Alcohol.
Alcohol.
इसी तरह फिर यहां पर आते हैं, आपने देखा कि कार्बन हाइड्रोजन है, साथ में हेलोजन एटम आ रहा है, तो ये हेलो अल्केन हो गया। आपने देखा यहां पर कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड आ रहा है, तो आपने कहा अल्कीन हो गया। आपने देखा यहां पर सी ओ ओ एच आ रहा है, तो क्या हो गया? कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया।
Carboxylic.
आपने देखा यहां पर सी ओ ओ आ रहा है, तो आपने कहा ये क्या हो गया बेटा? एस्टर हो गया।
Ester.
नो।
Ester.
अच्छा, फिर मैंने एक सवाल तुम लोगों से पूछा था कि भाई कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिनमें डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड इसमें भी है, डबल बॉन्ड इसमें भी है, डबल बॉन्ड इसमें भी है। फिर मैंने सवाल पूछा था कि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड किसमें है, तो the answer would be only alkene. Carbon carbon का डबल बॉन्ड सिर्फ अल्कीन में था, जबकि कार्बन ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड हमें कार्बोक्सिलिक एसिड में भी नजर आता है और हमें एस्टर में भी नजर आता है। यस और नो?
Yes.
ये सारी बातें लास्ट सेशन का रिकॉल हैं, क्विक रिकॉल। उसके बाद याद करो बच्चों, हम लोग आ गए थे फ्यूल के टॉपिक पर, और फ्यूल के टॉपिक में वी डिस्क्राइब्ड कि फ्यूल क्या है and what is the difference between a fuel and a fossil fuel. वो फ्यूल, वो चीज जिसे जलाकर एनर्जी पैदा की जा सकती हो उसे फ्यूल कहते हैं, और ऐसा फ्यूल जो कि नेचुरल बायोडिग्रेडेशन से बना हो, बायोकेमिकल डिग्रेडेशन से बना हो ऑर्गेनिक मैटर की, उसे हम बायोफ्यूल कहते हैं, फॉसिल फ्यूल कहते हैं, जैसा कि कोल, जैसा कि जैसा कि कोल, जैसा कि मीथेन, जैसा कि क्रूड ऑयल, ठीक है। ये सारे क्या हैं? ये सारे के सारे फॉसिल फ्यूल्स हैं, because we believe scientifically that all these fuels are being produced under the earth crust as a result of biochemical degradation of organic matter, dead organic matter. उसके बाद मैंने कहा था कि इन सारे फ्यूल में एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स फ्यूल है क्रूड ऑयल, और क्रूड ऑयल को हम पेट्रोलियम के नाम से भी जानते हैं, जो कि एक, एक ब्लैक गोल्ड है। ब्लैक गोल्ड क्यों? क्योंकि एक सोने जितना कीमती है, ब्लैक विस्कस डेंस लिक्विड है जो जमीन के अंदर से निकाला जाता है, जिससे ऑलमोस्ट थर्टीन थाउजेंड के आसपास डिफरेंट कंपाउंड्स को आइसोलेट किया जाता है। कौन सा मेथड इस्तेमाल किया जाता है आइसोलेट करने के लिए बच्चे?
फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। कितने स्टेप होते हैं बेसिक भाई? सब जो पढ़ चुके हो बताते जाओ बेटा, कितने स्टेप होंगे बेसिक? दो। नंबर वन, हम सारे विस्कस लिक्विड को क्या करते हैं भाई अवैस भाई? इवेपोरेट करते हैं, उसको डेंस वेपर में कन्वर्ट कर लेते हैं और फिर ठंडा करते हैं।
दो।
और जब ठंडा करते हैं तो as per the boiling point क्या ग्रुप सेपरेट होना शुरू हो जाते थे?
Yes.
जी अयान अंबल, जयान, जियाद, शहीर, सारा यही कॉन्सेप्ट था कि हम क्या करते हैं, सारे के सारे विस्कस ऑयल करते थे और हीट करके
Sir.
Yes sir.
Dense vapour में कन्वर्ट कर लेते थे और उसके बाद फ्रैक्शनेटिंग टावर में भेजते थे जहां डिफरेंट टेम्परेचर रेंजेस सेट हैं और अब हर जो कंपोनेंट था वो अपने अपने कंडेंसेशन पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट के लिहाज से वो लिक्विफाई होकर अलग हो जाता था। कौन से मेजर कंपोनेंट्स अलग होते थे जो हमने याद रखने थे? हैवी से हैवी टू लाइटर की तरफ मैंने रट्टा लगवाया था तुम लोगों को। कौन से कंपोनेंट से फिर से याद करते हैं? सबसे बॉटम पर काला डामर बिट्यूमिन जो 350 या उससे अबव पे मिलता है, फिर ग्रीस या ऑयल, लुब्रिकेटिंग ऑयल, फिर फर्नेस ऑयल, फिर डीजल, फिर केरोसिन, फिर नेफ्था, फिर पेट्रोल, गैसोलीन एंड आखिर में रिफाइनरी गैस। इसकी बात हमने की थी और साइड में मैंने आपको एक एक यूजेज भी बताया था। Exam में इसका यूजेज भी पूछा जाता है कि भाई कौन सा कंपोनेंट का कुछ कॉमन यूजेज बता दें। यहां पर हमने लास्ट क्लास अपनी एंड की थी, तो ये 10 मिनट में हमने रिव्यू किया, रिकॉल किया पिछले तमाम डिस्कशन का जो हमने लास्ट सेशन में की थी। सबको बात समझ में आ गई है भाई? सबको याद आ गया क्या पढ़ा था हमने? कल की बात है, ज्यादा पुरानी बात नहीं है ये। क्लियर है सबको?
Yes, sir.
Yes sir.
भाई इतने सारे बच्चे मौजूद हो, सबको क्लियर हो गए? फसिया, फरिया, आयशा और लड़कों,
Yes, sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
आज क्या डिस्कशन में आगे चलते हैं बेटा। आज पहली डिस्कशन जो हम करने जा रहे हैं, अच्छा आज पहली डिस्कशन करने से पहले पास पेपर का एक सवाल करते हैं। चलो इस टॉपिक से रिलेटेड पास पेपर का एक क्वेश्चन करते हैं जो पेपर टू में आया हुआ है। ये देखो, नजर आ रहा है भाई?
Yes.
Yes sir.
भाई क्वेश्चन नजर आ रहा है सबको? अब आप देखेंगे तो जैसे ही आपका पेपर खुलेगा, आप पेपर में ये डायग्राम देखेंगे तो आपको खुशी महसूस होगी कि यार ये तो देखी हुई डायग्राम आ रही है। भाई देखी भी है ना, अभी पढ़ी है ताजा ताजा। क्या कहता है देखो, पढ़ते हैं सवाल, करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि सर जो पढ़ा रहे हैं उसका कोई फायदा भी है कि नहीं है। क्या कहता है? Petroleum is a mixture of hydrocarbon in an oil refinery. It is separated into fractions by fractional distillation. We already know that, yes और नो? शकूर मेमन, जायान जाहिद, हमें ऑलरेडी पता है
Yes.
Yes.
कौन सा प्रोसेस है भाई।
Yes sir.
The diagram shows, Myra Wagle, the diagram shows fractionating column and some of the fractions obtained. Fractionating column में आप जानते हैं क्रूड ऑयल को पहले हीट करते हैं, वेपर में कन्वर्ट करते हैं और फिर फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में डालते हैं। सबसे बॉटम पे ब्यूटामिन है और फिर आगे ऊपर जाते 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 टॉप पे जो है हमें गैसेस मिलती होती हैं। ये पूरा एक रफ स्केच दिया हुआ है। फिर क्या कहा है? State the physical property on which the separation depend. हाँ भाई, ये सेपरेशन जो है ये किस फिजिकल प्रॉपर्टी पे डिपेंड कर रही है? जल्दी से,
Boiling point.
Boiling point.
Very good, किस पे डिपेंड कर रही है?
Boiling point.
वेरी गुड, वेरी गुड बेटा। किस पे डिपेंड कर रही है अवेश? ये जो कंपोनेंट्स अलग अलग हो रहे हैं ये किस बुनियाद पर हो रहे हैं? अपने बॉइलिंग पॉइंट्स पर, कि जिस ग्रुप का बॉइलिंग Range में आ रहा है वो उसी रेंज में अलग हो जा रहा है, लिक्विफाई हो जा रहा है।
Boiling point.
यस और नो?
एक नंबर मिल गया। आगे state one use for naphtha fraction.
Yes.
हाँ भाई, नेफ्था का क्या यूज होता है, कल बताया था।
Raw material,
Raw material,
raw material for manufacturing.
Use as a raw
Manufacturing raw
material in manufacturing या मैन्युफैक्चरिंग रॉ मटेरियल, ठीक है। फिर आ जाओ state one use of bitumen. Bitumen का क्या यूज
Road carpeting.
Road carpet.
road carpentry,
Road surfaces, making road surfaces.
बेटा, जो बच्चे बढ़ बढ़ के हिस्सा लेंगे ना उनको ज्यादा फायदा होगा। कारपेटिंग ऑफ रोड्स, रोड्स की कारपेटिंग में इस्तेमाल होता है, डामर डल रहा होता है। अभी karachi में जौहर का पुल बना, गुलिस्तान जौहर का, आखिर में रोड डालने के बाद उसको काला काला करने के लिए, स्मूथ करने के लिए, शाइन करने के लिए, फ्रिक्शन रिड्यूस करने के लिए उस पर डामर की डामर पिला देते हैं, ठीक है जी। तो बिटुमिन है वो, और वो बिटुमिन कारपेटिंग में इस्तेमाल हो रहा है। तो भाई पढ़ा था तो फायदा हो रहा है, जो पढ़ा था एग्जैक्टली जो मैं साल के शुरू से कह रहा हूं कि पेपर टू में अगर ढंग से पढ़ा हो तो पेपर टू बहुत ही आसान होता है करना। आगे चलते हैं, क्या कहता है, the liquefied petroleum gas fraction, the liquefied petroleum gas fraction contains a saturated hydrocarbon methane. ये इंफॉर्मेशन दे रहा है, कहता है जो ये गैस फ्रैक्शन उसमें saturated hydrocarbon methane CH4 and ethane C2H6 है। What is the meaning of the term saturated hydrocarbon? क्या तुम लोगों को नहीं बताया गया है? उमैर, उमर, अवैस, सारा, Shaheer, do we know what is saturated
पता है।
Single bonds.
hydrocarbon? Fasiya, Fatima, Ayesha, क्या डेफिनेशन होती है
single
यस सर।
बोलो?
Yes sir.
Yeah.
Those hydrocarbon,
सारे बॉन्ड सिंगल होता है।
Uh, single bond. Single bond. Yeah.
those hydrocarbons which contain
Single bonds.
All single bond.
all, नहीं बेटा पूरा लिखना पड़ेगा, all carbon carbon single bonds, सारे सिंगल ही, डिपेंडेंस कार्बन पे, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड्स होने चाहिए, आर कॉल्ड सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स।
अच्छा।
ये मसजा एक नाम नजर आ रहा है मुझे, मसजा कौन है भाई? ये नया नाम है क्या? मसजा कौन सी है?
हमारे क्लास में नहीं थी वो जो बोलती थी सामने मत आओ मेरे।
ओ भाई वो तो, ये तो बहुत लंबे अरसे के बाद ना बची नजर आई है हमें।
ये मॉक्स चल रहे थे।
और ये कितने लंबे मॉक थे भाई, ये क्या डेढ़ साल से मॉक चल रहे थे क्या? मायरा तुम्हें बात समझ में आ रही है बेटा?
अभी तो रिजल्ट्स आ रहे हैं मुझसे।
तीन अलग अलग मॉक।
हम्म, मायरा बात समझ में आ गई बेटा?
जी सर।
चलो आगे चलते हैं। आगे देखो क्या कहता है, draw dot and cross diagram to, अच्छा ये बॉन्डिंग की डायग्राम आ गई। अब इस मेरी स्क्रीन पे मत लिखो बेटा, draw dot and cross diagram, ये हम बॉन्डिंग से रिलेटेड कॉन्सेप्ट आ गया। अभी थोड़ा सा मैं अल्केन पढ़ा दूंगा, फिर ये वाला पार्ट भी कराऊंगा, ठीक है। अभी सिर्फ वही बात बता रहा हूं जो लास्ट क्लास में पढ़ाई थी, जितने टॉपिक लास्ट क्लास में कवर हुए थे उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आपने देखा जो पार्ट हम पढ़ चुके हैं उसका आंसर हमने फटाफट कर लिया अवेश, यस और नो? अच्छा अगर मैं तुमसे पूछूं कि यहाँ केरोसिन और ब्यूटुमिन के दरमियान में कोई फ्रैक्शन बताओ तो कौन सा फ्रैक्शन आएगा बताओ?
Diesel.
जी एनीबॉडी एल्स? एक ही आवाज आ रही है। अब्दुल रहमान राना, शकूर,
Wait, what, what was the question?
अगर इफ आई आस्क कि बिटुमिन और पैराफिन के बिटवीन में कौन से कौन से हाइड्रोकार्बन हैं या कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, कौन से ग्रुप ऑफ कंपाउंड्स हैं, तो क्या ऑप्शन, क्या देंगे आप answer? It would be
Uh,
Fuel oil.
diesel, very good, और फ्यूल ऑयल
Lubricant.
Lubricating oil.
और लुब्रिकेटिंग ऑयल्स। भाई टेम्परेचर वाइज चलें तो बिटुमिन के ऊपर कौन आता है? लुब्रिकेटिंग लुब्रिकेटिंग ऑयल्स आते हैं, फिर फ्यूल ऑयल्स आते हैं और फिर डीजल आ जाता है। यस और नो? माज, Fatima, Ayesha, Huriya, Nabiha, are we clear till this point?
Yes.
Fariya Fatima, Fasiya Fatima,
Yes, sir. Clear.
चलो चलो बेटा वापस चलते हैं अपने कॉन्सेप्ट की तरफ। तो हमने जो पेट्रोलियम से रिलेटेड कॉन्सेप्ट पढ़ा था, अल्हम्दुलिल्लाह उस कॉन्सेप्ट को हमने, अल्लाह का शुक्र है, करम है मालिक का कि हमने कवर कर लिया। अब हम आज चल रहे हैं आज दूसरे कॉन्सेप्ट की तरफ, मजीद आगे चल रहे हैं इंट्रोडक्शन में। देखो आज जो हम बेसिक कॉन्सेप्ट पहले पढ़ने जा, जा रहे हैं वो सबने पढ़ा हुआ है, सबको अच्छे से आता भी होगा, तो जल्दी से पढ़ेंगे इसको। नेमिंग एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड या name of organic classes, name of organic hydrocarbon लिख लेते हैं। नेमिंग, अब नेमिंग जो हम इस वक्त हम करने जा रहे हैं वो बिल्कुल बेसिक वाली है, जो आपने सबने की हुई है, जो कार्बन के नंबर के बेसिस पर होती है। आपने पढ़ा था कि कार्बन एक भी हो सकता है, कार्बन दो भी हो सकते हैं, कार्बन तीन भी हो सकते हैं, कार्बन चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, छह भी हो सकते हैं, सात भी हो सकते हैं, आठ भी हो सकते हैं, नौ भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं। एक कार्बन के लिए, एक कार्बन के लिए जो अल्क है, एक कार्बन की कार्बन चेन के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है ऑर्गेनिक Chemistry में? एक कार्बन के अल्क के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है?
Meth.
शाबाश, मिथ।
Meth.
Meth.
दो कार्बन के अल्क के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है?
Meth.
Meth.
एथ।
Eth.
थ्री कार्बन के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है?
Alkene.
Prop.
फोर कार्बन के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है?
But.
Bute.
But. But.
लिखते मेथ है लेकिन पढ़ते क्या है?
butane. No, sorry.
ब्यूट। फाइव कार्बन के लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होता है?
But.
पेंट।
Pen.
सिक्स कार्बन के लिए हेक्स। अवेश पार्टिसिपेट करो बेटा। सेवन कार्बन के लिए हेप्ट।
Hep.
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 Hept.
एट कार्बन के लिए Mohammad,
Oct.
Knock,
Non.
Non.
Non
Dec.
non, deck.
and
Deck.
और डेक।
क्या है बेटा?
Deck.
नेम ऑफ अल्क है ये। अल्क यानी कार्बन चेन में अगर दो कार्बन है, चार कार्बन है, कार्बन चेन में पांच कार्बन है, कार्बन चेन चेन में सात कार्बन है, उस पर ये डिपेंडेंस है। कार्बन चेन जो हमारी कार्बन चेन को है ना, उसको देखकर हम ये नाम लिखते हैं। अब अगर इस कार्बन चेन में सारे बॉन्ड सिंगल हैं तो आप जानते हैं ये क्लास क्या बन जाती है? अल्क के साथ आ जाता है एन।
Alkane.
फिर नाम क्या बन जाते हैं बेटा? मिथ के साथ लग गया एन, इथ के साथ
Ethane.
Ethane.
लग गया एन, प्रोप के
Ethane.
Ethane.
साथ लग गया एन। अब ये समझ में आ रही है बात बेटा?
Propane.
ब्यूट के साथ लग गया एन।
Yes sir.
अब्दुल रहमान राना बात समझ रहे हो? पेंट है पांच कार्बन और अगर सारे बॉन्ड सिंगल है तो एन लग गया है भाई। सारे नजीर, हेक्स है छह कार्बन, अगर सारे बॉन्ड सिंगल है तो एन लग गया। हेप्ट है सात कार्बन, सारे बॉन्ड सिंगल है तो एन लग गया। ऑक्ट है आठ कार्बन, सारे बॉन्ड सिंगल है तो एन लग गया। नॉन है नौ कार्बन, सारे बॉन्ड सिंगल है तो एन लग गया। इसी तरह अगर डेक दस कार्बन है, सारे बॉन्ड सिंगल है तो क्या लग गया? एन लग गया। तो इस तरह से अल्केन की नेमिंग आ जाती है, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane and decane, decane. अब इसी तरह से अगर मान लीजिए कि हमारे पास कार्बन चेन है लेकिन डबल बॉन्ड आ रहा है, और डबल बॉन्ड कौन सा आएगा? कार्बन कार्बन के दरमियान होगा ना डबल बॉन्ड, यस और नो?
Yes.
तो मुझे बताइए डबल बॉन्ड बनाने के लिए मिनिमम कितने कार्बन होने चाहिए? अब्दुल्ला, उमैर, अयान?
तो
Two.
Because we देखो ये अक्सर बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है, ये किसी को भी कंफ्यूजन बाकी नहीं रहनी चाहिए। जियाद, हमजा, शकूर, सारा, अवेस, मायरा, नबिया, क्या बेटा कि अल्कीन की जब हम बात शुरू करते हैं तो अल्कीन वो है जो जिस हाइड्रोकार्बन में एटलीस्ट एक कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड आए। अब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का मतलब क्या हुआ कि कम से कम दो कार्बन होंगे। तो इसलिए आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो हमारी एल्कीन की सीरीज होती है वो इसमें एक कार्बन का कोई कंपाउंड नहीं होता। वो कहां से स्टार्ट होती है? दो कार्बन के कंपाउंड से, क्योंकि मिनिमम दो कार्बन चाहिए। तो दो कार्बन को हम इथ कहते हैं और डबल बॉन्ड आ गया तो क्या बन जाएगा? ईन। तो नाम क्या बन गया? ईथीन। यस और नो?
Ethene.
Yes, sir.
बेटा ये सवाल Exam में अवैस कई दफा आ चुका हुआ है कि why alkene series starts from ethene rather than methane, तो क्या लिखेंगे?
Yes.
या वाई Exam Exam में पूछेगा why methene is not is is a non existing compound, तो आप क्या जवाब देंगे मेरे बच्चे कि to become an alkene the compound must have at least one carbon carbon double bond. तो एक carbon carbon double bond form करने के लिए भी हमें कितने कार्बन चाहिए होंगे? बोलो भाई। अवेस, क्या माजिन,
दो।
Two.
तो मरियम, बात समझ में आ रही है मरियम को कि to form a one double bond between carbon carbon, as we can see here, we will at least need two carbons. इसलिए methane is not the first member. हमारी कहानी इथीन से शुरू होगी, दो कार्बन से शुरू होगी, एक कार्बन से नहीं होगी। ठीक हो गया। इसी तरह अगर तीन कार्बन है और एक डबल बॉन्ड भी आ रहा है तो तीन कार्बन को हम क्या कहते हैं अवेस? प्रॉप, और ये वेरी गुड प्रोपीन हो गया।
प्रोपीन।
जी जियाद, चार कार्बन को हम क्या कहते हैं? ब्यूट, और अगर डबल बॉन्ड आ गया तो ईन। पांच कार्बन को हम क्या कहते हैं? पेंट, नबीहा, और अगर डबल बॉन्ड आ गया तो फिर ईन, तो क्या हो जाएगा? पेंटीन। बेटा बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes, sir.
Yes sir.
आगे चलते हैं। फिर अगर छह कार्बन है, छह कार्बन, छह कार्बन को क्या कहते हैं बेटा? बोल बोल के पूरा करोगे तो याद हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा।
Hexene.
हेक्स, और डबल बॉन्ड आ गया तो ईन।
Hexene.
सात कार्बन को क्या कहते हैं? हेप्ट, डबल बॉन्ड आ गया तो ईन।
Heptene.
आठ कार्बन को क्या कहते हैं? ऑक्ट, डबल बॉन्ड आ गया तो ईन।
Octene,
नौ कार्बन को क्या कहते हैं? नॉन, डबल बॉन्ड आ गया तो ईन।
nonene,
दस कार्बन को क्या कहते हैं? डेक, और डबल बॉन्ड आ गया तो ईन।
decene.
तो इस तरह से एल्कीन की नेमिंग बनती है। तो खुलासा यह हुआ कि alkane, carbon chain with single bond starts from one carbon, क्योंकि एक कार्बन सिंगल बॉन्ड तो बनाता है, और वहां से स्टार्ट होती है मीथेन से और आगे चलती है। जबकि जो एल्कीन की सीरीज है वो पहले कार्बन से स्टार्ट नहीं होती। इसका रीजन एग्जामिनर एक नंबर में पूछेगा, एंड द रीजन इज कि भाई कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बनाने के लिए एटलीस्ट हमें दो कार्बन चाहिए, इसलिए methane is not a member of alkene series, या methane, methane is not any compound, कोई कंपाउंड नहीं है मीथेन, कंपाउंड की लिस्ट इथीन से स्टार्ट हो रही है। उमेर और उमर, मायरा और Shaheer, am I clear to all of you? Abdullah Mohammad, Abdul Rahman Rana.
Yes sir.
Yeah.
इसके बाद आ जाते हैं बेटा एक बहुत ही मशहूर जमाना वर्ड पर जो तुम लड़कों को बहुत पसंद है, जीएफ। और ये जीएफ वो बिल्कुल नहीं है जो सोच रहे हो, ठीक है ना।
Oh yes.
तुम्हें दिल में तो वही आ रहा होगा कि जीएफ का वही मतलब होता है और सर यहाँ सबकी जीएफ बांट देते, लेकिन यहाँ जीएफ से मुराद जनरल फॉर्मूला है, वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं, ठीक है ना। जीएफ। अब ऑर्गेनिक की खूबसूरती क्या है? देखो जब आप chemistry पढ़ते हो नाइन्थ ग्रेड टेंथ ग्रेड में जनरल साइंस से, तो आप कुल मिलाकर मुश्किल से दस बीस फॉर्मूले भी आपको याद नहीं होते। बट ऑर्गेनिक की ब्यूटी क्या है कि ऑर्गेनिक chemistry में जो क्लासेस हम पढ़ते हैं, अल्केन है, एल्कीन है, अल्कोहल है, इन सारी क्लासेस के ना फॉर्मूला जो कंपाउंड्स हैं इनके फॉर्मूला बनाने का जनरल ट्रेंड है, और वो जनरल ट्रेंड अप्लाई करके हम किसी भी कंपाउंड का फॉर्मूला बना सकते हैं, और आपको एग्जामिनर कई दफा बनवाएगा फॉर्मूला आपसे। तो समझना है, alkane, alkene, alcohol, carboxylic acid, ये जितने भी हम कंपाउंड्स पढ़ेंगे इन सब की, इन सारी क्लासेस की क्या है, जनरल फॉर्मूला, यानी वो बेसिक मैथ जिसको फॉलो करके आप उसके किसी भी मेंबर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बना सकते हैं। तो अब अगर आपको स्कूल याद हो तो अल्केन का जनरल फॉर्मूला जियाद अब्दुल्ला क्या होता था? C N H two N plus two, C N
H two N plus two.
Plus two.
H two N plus two. भाई मैं सबके नाम नहीं ले पाऊंगा, पार्टिसिपेंट ज्यादा है, पार्टिसिपेट जो ज्यादा करेगा उसका नाम बार बार दिखेगा और फिर उसी से सवाल चलता रहेगा। साथ भाई ये लाइबा कौन है भाई? Who is Laiba?
Yes, sir.
Laiba, are you taking first class today?
Yes.
ये आप वही जिनकी मदर ने कांटेक्ट किया था मुझे।
Yes.
अच्छा, तो लाइबा रिकॉर्डिंग देख ली थी पहले सेशन की आपने?
जी।
अच्छा, तो आपको अंदाजा हो गया होगा कि हमने बिल्कुल इंट्रोडक्टरी बात की थी क्रूड ऑयल की, और आज हम आगे चले गए और just started with the basic revision of how to name organic hydrocarbon. और इससे पहले मैंने पास पेपर में पेपर टू का जो पेट्रोलियम से रिलेटेड क्वेश्चन आया है वो भी सॉल्व कराया, ठीक है। तो uh, वो मेरे ख्याल आपने लेट ज्वाइन किया।
जी।
तो बहरहाल ये बात आपको भी पता होगी, हम दोबारा क्विकली रिकॉल कर रहे हैं। तो अल्केन हो या एल्कीन हो या अल्कोहल हो या कार्बोक्सिलिक एसिड हो या एस्टर हो, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लास हो, जो हम जो शुरू में इंट्रोडक्शन में बात कर चुके हैं, उन सारी क्लासेस के लिए we have a general formula. General formula is a general mathematical equation that can be used to derive the molecular formula of any member of that class. तो एल्कीन, एल्केन का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो क्या होता है बेटा? C N H two N plus two. Awais, अगर तुम्हें इसका मतलब नहीं पता तो क्या मतलब है? N is the number of carbon. तो जितने नंबर ऑफ कार्बन होंगे, hydrogen will be two N. Two N का मतलब double, twice, plus,
Double.
Double plus two more.
double plus, ठीक है ना, प्लस टू मोर। अब क्या मतलब हुआ? मसलन अगर मैं कहता हूं कि भाई प्रोपेन का फॉर्मूला बताइए, तो प्रॉप का मतलब क्या है? prop, Prop क्या बता रहा है?
C H three H eight.
थ्री कार्बन, ठीक है जी। अब डबल करें तो डबल हो गया सिक्स, और फिर प्लस टू करने तो एट हो गया, सी
Eight.
Eight.
एच एट, बिल्कुल ठीक है। मीथेन का फॉर्मूला क्या बनेगा इसी तरह से? कार्बन वन है, हाइड्रोजन डबल करके प्लस टू करेंगे तो सी एच फोर आ जाएगा।
C H four.
यहां क्या आ जाएगा? सी टू एच सिक्स आ जाएगा। बताना पड़ेगा भी फॉर्मूला। हेक्सेन का फॉर्मूला क्या बनेगा? C six,
C six H twelve fourteen.
Fourteen.
ठीक है। उमेर, बाकी बच्चों पार्टिसिपेट करो। फरिया आवाज नहीं आ रही तुम्हारी, मुंह में कुछ फंस गया है क्या?
Okay, sir.
चाइना बेटा सोने के लिए आई हो क्या क्लास में? जयान बेटा मलकुल मौत आ गया क्या रूह निकालने तुम्हारी? क्या मुंह से आवाज क्यों निकल रही है?
नहीं सर, आवाज आ रही है आपकी।
आवाज सुननी नहीं है मेरे बच्चे, कोई तुम सिनेमा में थोड़ी बैठे हो कि मूवी देखने आए हो सिर्फ सुनोगे, कोई रिएक्शन तो दे दो अल्लाह।
C seven H sixteen.
तो सी सेवन के बाद क्या आ जाएगा बेटा बोलो? हेप्टेन का फॉर्मूला क्या
H sixteen.
Sixteen H sixteen.
H sixteen, H sixteen.
होगा? डिकेन का फॉर्मूला क्या बनेगा? C ten.
C eight H.
Ten H twenty two.
C eight H eighteen.
अबे डिकेन का पूछ रहा हूं लल्लू, सी टेन।
अच्छा, C ten H twenty two.
अच्छा, अब क्या ये हम दस कार्बन तक ही अप्लाई कर सकते हैं? नहीं। अगर मैं किसी से पूछता हूँ, अब आ, किससे पूछते हैं?
Nine.
जियाद, उमर रेहान से पूछते हैं। सबसे भारी आवाज वाला बच्चा ना हमारी क्लास में उमर रेहान है। उमर रेहान बट ये बताओ कि अगर इस जनरल फॉर्मूले को मैं अप्लाई करना हूं एक थाउजेंड कार्बन के कंपाउंड पे, थाउजेंड कार्बन के अल्केन पर, तो क्या फॉर्मूला होगा?
<laughs>
उमर रेहान बट, आवाज आ रही है उमर रेहान को मेरी?
C one thousand.
उमर रेहान, उमर रेहान बट मेरे ख्याल इंतकाल फरमा चुके हैं। अल्लाह ताला इनको जहन्नम में जाने से बचा ले, हिदायत दे, वरना मेरा दिल तो बड़ा
सर रमजान के पहले दिन पे आप माफी मांग रहे थे
राजिऊन।
नहीं, मैंने कहा बचाए अल्लाह ताला भाई।
<laughs>
अच्छा जी,
अल्लाह बिरयानी नसीब अता।
हाँ जी जी उमैर आप बता दें, उमर ने तो नहीं बताया, उमर मसला है कुछ, उमैर आप बता दें जी।
अच्छा चलो सही है। हाँ उमेर उमेर यस यस एग्जैक्टली।
उमैर
C one thousand H two thousand two.
H two thousand two, four thousand नहीं कर देना है, एच टू थाउजेंड टू, क्योंकि हमने डबल किया टू थाउजेंड और सिर्फ टू ऐड करना है तो टू थाउजेंड टू, ठीक हो गया।
Two. हम्म।
अच्छा मुझे बताएं, चलें एक और रैंडम तुक्का लगाते हैं। अगर मैं कहता हूं ये बच्ची कोई नई आई थी, क्या नाम था इस नई वाली बच्ची का? लाइबा। लाइबा तुक्का लगाओ, मैं कहता हूं कार्बन 777 है, तो बताइए क्या फॉर्मूला होगा, क्या कितने हाइड्रोजन होने चाहिए अल्केन के लिए?
लाइबा।
सी सेवेंटी सेवन, सेवन सेवेंटी सेवन है तो हाइड्रोजन कितने होंगे?
One thousand five
1556.
1556। जी जवाब सही है गलत है अवैध? शायद
सही है।
सही है सर।
सही है, because the idea is simple. Idea वही है, डबल प्लस टू, डबल सेम ट्रेंड फॉलो हो रहा है।
सही है सर।
ठीक हो गया। अब आ जाओ एल्कीन में बेटा जल्दी से। एल्कीन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? We already know from the school.
C N H two N
N H two N
N H two N.
यहाँ पर कार्बन जितने होंगे हाइड्रोजन सिर्फ डबल होगा, प्लस टू नहीं होगा, डबल नहीं होगा, सिर्फ डबल होगा, प्लस टू नहीं करेंगे। तो ये तो और आसान हो गया। ठीक है ठीक है ठीक है। तो बेटा आप फॉर्मूला बताइए, सी टू का फॉर्मूला क्या होगा, इथीन का फॉर्मूला क्या होगा? C two H four.
C two H
इसी तरह ब्यूटीन का फॉर्मूला क्या होगा? सी फोर एच एट।
H
इसी तरह हेक्सीन का फॉर्मूला क्या होगा? C six H twelve.
H twelve
H twelve.
Nonene का फॉर्मूला क्या होगा? C nine H
nine H eighteen.
Eighteen.
Eighteen. अच्छा, ये दो क्लासेस तो आप यूजुअली पढ़ते हैं, बुक में भी बनी हुई है, लेकिन इसके बाद जो क्लासेस जो डेरिवेटिव में आ रही होती हैं उनको पढ़ते हुए ना अक्सर बच्चे डंडी मार देते हैं, क्योंकि वो समझ आ जाती है, टीचर समझ जाता है बच्चे को पल्ले पड़ गया है तो टीचर आगे बढ़ जाता है। हम यहाँ पर सारी एक साथ ही डिस्कस कर लेते हैं। तो बेटा अल्केन का हमने डिस्कस कर लिया, एल्कीन का, इसके बाद हमने कौन सी क्लास पढ़नी है एल्कीन अल्केन के बाद? अल्कोहल। तो अल्कोहल साथ साथ डिस्कस कर लेते हैं, जिसको हम एल्केनोल कहते हैं, मैं पिछली क्लास में बता चुका हूं, अल्केनोल कहते हैं।
Alcohol.
तो अल्केनोल, अब पहले इनकी नेमिंग देख लो। अब जब नेमिंग देख रहे हैं तो नेम इनको देते हैं एज अल्केनोल, अल्क के साथ एनोल, अल्क क्या है? मिथ इथ है, और आखिर में क्या जोड़ना है? एनोल। तो अगर एक कार्बन का अल्कोहल होगा तो क्या कहलाएगा बेटा? मीथ एनोल।
Ethanol,
क्या ख्याल है?
मेथनॉल,
दो कार्बन का होगा तो क्या कहलाएगा? एथेनॉल।
Ethanol,
ethanol,
Ethanol.
कार्बन का होगा तो क्या कहलाएगा?
एथेनॉल,
बोलना पड़ेगा, लाइबा
propanol,
propanol,
आवाज नहीं आ रही, प्रोपेनोल। चार कार्बन होगा तो क्या कहलाएगा?
butanol,
एनोल।
butanol,
butanol,
पांच कार्बन होगा माहिरा वागले क्या कहलाएगा?
pentanol,
पेंटेनोल। छह कार्बन होगा तो क्या
pentanol,
pentanol,
कहलाएगा? हेक्सेनोल।
hexanol,
hexanol,
दस कार्बन होगा तो क्या कहलाएगा?
hexanol,
hep,
डेकेनोल।
decanol,
decanol,
uh, oh, decanol.
Decanol.
अब आ जाओ फॉर्मूला, अब यहाँ साथ साथ जनरल फॉर्मूले भी डिस्कस करते हैं ना, तो अब इसकी अगली, अगली हेडिंग में आ जाता है जनरल फॉर्मूला, इसका जीएफ। अल्कोहल का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, कौन बताएगा? फंस गया यहाँ पर?
General formula.
C N H two N
अच्छा,
C N H
C N.
uh.
two N plus one O H.
one O H. तो जनरल फॉर्मूला थोड़ा सा हटके है बेटा। सी एन हुरिया नबीहा, सी एन अभी भी है, एच टू एन अभी भी है, प्लस टू की जगह प्लस वन है और फिर आखिर में ओ एच है। चलो अप्लाई करके देखते हैं कैसे अप्लाई होगा। मसलन मेथनॉल का फॉर्मूला बनाना है तो मेथनॉल में कार्बन हो गया एक, हाइड्रोजन के लिए डबल करेंगे तो डबल एक का डबल हो गया टू, प्लस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा? टू प्लस वन थ्री, तो ये आ गया सी एच थ्री एंड देन आ जाएगा ओ एच।
O H
फिर अगर मैं कहता हूँ भाई एथेनॉल का बताएं तो सी टू हो गया, टू का डबल क्या हुआ? Four, four plus one five, C two H five O H.
Four
C four अगर है ब्यूटेनॉल का बताएं तो क्या बनेगा? Double plus one H nine
H nine O H
Nine
O H. अच्छा, यूं लिखकर एग्जामिनर बाज़ दफा मॉलिक्यूलर फॉर्म में पूछ लेता है, तो मॉलिक्यूलर फॉर्म में लिखने के लिए फिर क्या करेंगे? आपने सी ऐसे लिखा, एच इन दोनों को ऐड कर लेंगे, तो सी एच फोर ओ, इसको लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे?
C
C two H six O,
C two H six O
H six
इसको लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? C four H
C four H
C four H
ten O.
ten
ten
H ten O.
O
लेकिन ये याद रखिएगा बेटा, ये वाली जो फॉर्म है ना मॉलिक्यूलर, ये रिकमेंडेड नहीं होती। एग्जामिनर जब आपसे कहेगा लिखने के लिए फिर लिखेंगे, क्योंकि इस फॉर्म से हमें पता नहीं चलता कि अंदर क्या स्ट्रक्चर है, अंदर कौन सा ग्रुप मौजूद है। इसलिए the standard way to write is in this form. लेकिन एग्जामिनर बाद दफा फंसाने के लिए तुम्हें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का रिप्रेजेंटेशन पूछ लेता है, तो भाई ये लिखोगे और लिख कर फिर मॉलिक्यूलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लोगे। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, मिसाल के तौर पे हेक्सेनॉल का फॉर्मूला क्या होगा? जी बेटा जियाद, hexanol C six H double plus one क्या हो गया?
thirteen
Thirteen O H. Molecular form में क्या होगा? C six H fourteen O.
C six H fourteen
Awais समझ में तो नहीं आ रहा बेटा? सी डेकेनॉल का बताओ, सी टेन, सी टेन एच कितना होगा?
आ रहा है समझ सर, आ रहा है।
H
H twenty one
Nineteen.
twenty one
O H
twenty one O H. और अगर इसका मॉलिक्यूलर फॉर्म लिखना हो तो कैसे लिखेंगे? C ten H
C C ten H twenty two O.
H twenty two
O.
C ten H twenty two.
ठीक है ना? तो बिल्कुल सिंपल सी अप्रोच है। तो जनरल फॉर्मूला के साथ अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ गया, नेमिंग भी रिपीट हो गई कि ओल लगा के नाम करते हैं, ओल के साथ नाम होता है, मेथनॉल से आगे चल रहे हैं, और जनरल फॉर्मूला में C N H two N के बाद प्लस वन है और फिर ओ एच है, C N H two N plus one और ओ एच है। अब आ जाओ अगली क्लास पर चलते हैं। अगली क्लास ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब ये बाद में आएगी। अच्छा नॉर्मली हम क्या करते हैं जब स्कूल में पढ़ते हैं तो ये सारी बातें आप जब उस क्लास तक पहुंचते फिर करते हैं। अभी हम ये सारी बातें एक साथ क्यों कर रहे हैं? ताकि एक साथ हमें नेमिंग का मसला ना खत्म हो जाए, एक साथ फॉर्मूला राइटिंग का मसला हमारा खत्म हो जाए। तो अब आ जाते हैं अगली क्लास पे, विच इज कार्बोक्सिलिक एसिड। इसकी नेमिंग में बहुत गड़बड़ होती है बेटा, इसकी नेमिंग में बहुत गड़बड़ होती है। आप जानते हो कार्बोक्सिलिक एसिड्स क्या होते हैं? सी ओ ओ एच वाले कंपाउंड्स होते हैं, यस और नो? हम इंट्रोडक्शन में पढ़ चुके हैं। और इनकी
Yes, sir.
जी।
नेमिंग कैसे की जाती है? एज अल्केनोइक एसिड, ठीक है।
No six.
ओल नहीं आता अवेस, जियाद क्या आता है इसमें बेटा? मायरा वागले, अलिशबा, आयशा, जयान, ओइक एसिड आता है, अल्केनोइक एसिड।
Alkanoic.
अगर नेमिंग पर बात शुरू करें तो भाई एक कार्बन वाला क्या कहलाएगा? मीथेन ओइक एसिड।
Methanoic.
Methanoic. Methanoic.
दो कार्बन वाला क्या कहलाएगा बच्चों? ईथेन ओइक एसिड।
Methanoic.
इसी तरह तीन कार्बन वाला अवेस क्या कहलाएगा? हमजा क्या कहलाएगा?
Propanoic.
Methanoic acid.
प्रोपेनोइक एसिड।
Propanoic.
नजीर भाई, सात भाई, चार कार्बन वाला क्या कहलाएगा?
Butanoic
ब्यूटेनोइक एसिड। सारा सुल्तान सेवन वाला क्या कहलाएगा? सेवन वाला।
Pentanoic acid.
अबे सेवन वाला लड़की।
Sorry,
Heptanoic.
हेप्टेनोइक एसिड।
Heptanoic.
नाइन वाला क्या कहलाएगा?
Nonanoic.
नोनेनोइक एसिड।
Nonanoic.
क्या कहलाएगा? नोनेनोइक।
Non
दस वाला क्या कहलाएगा? डेकेनोइक एसिड।
Decago dec uh,
तो नाम तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके समझ में सबको आ रहे हैं। असल बेटा इसमें गड़बड़ होती है फॉर्मूला में। फॉर्मूला में क्यों गड़बड़ होती है उसका बड़ा वाजे रीजन है कि देखो जितने भी हम कंपाउंड्स पढ़ते हैं ना, उनमें हम कार्बन जो फंक्शनल ग्रुप होता है उसमें नहीं होता, जो कार्बन चेन होती है बस उसी में कार्बन होता है। जैसे अगर आप एल्केन की बात करें, एल्कीन की बात करें, अल्कोहल की बात करें, तो अल्कोहल OH एक अलग ग्रुप है और कार्बन चेन अलग है। लेकिन जब हम कार्बोक्सिलिक एसिड में आते हैं तो कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या है कि जो फंक्शनल ग्रुप है COOH, एक कार्बन इस COOH में ऑलरेडी मौजूद है, एक कार्बन इस COOH में ऑलरेडी मौजूद है। तो जब मैं मेथेनोइक एसिड कह रहा हूं, समझना बच्चों, जब मैं मेथेनोइक एसिड कह रहा हूं तो इसमें COOH तो आया, और जब COOH आया, आप जानते हैं COOH की एक वैलेंसी खाली होती है। अब अगर यहां पर मैं एक कार्बन भी लगा दूंगा तो टोटल कार्बन कितने हो जाएंगे? दो। और ये मेथेनोइक एसिड नहीं होगा बल्कि कौन सा एसिड हो जाएगा? ये एथेनोइक एसिड।
Ethanoic.
इसमें टोटल दो कार्बन हो गए। तो यहां पर जो सबसे ज्यादा समझने की बात यह है कि कार्बोक्सिलिक एसिड में खुद COOH में एक कार्बन तो मस्ट आ रहा है, तो अगर एक कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड हमें चाहिए होगा तो ये पहले वाले के अंदर जो वैलेंसी है वो H से पूरी होगी। तो वो the formula for methanoic acid is HCOOH, the formula for methanoic acid is HCOOH। दोबारा सुनना, अब दोबारा आगे अप्लाई करना कैसे? अब कहते हैं एथेनोइक एसिड का फॉर्मूला, आपने सबसे पहले लिखा बच्चों COH, क्योंकि आपको पता है कार्बोक्सिलिक एसिड है। अब COH लिखने के बाद आपने कहा कि यार एथेनोइक एसिड है, दो कार्बन चाहिए, तो दो कार्बन में एक तो आपने लिख लिया है, एक और लगा के उसकी वैलेंसी पूरी करेंगे। इसी तरह आपने प्रोपेनोइक एसिड लिखना है, आपने क्या किया COH लिख लिया, आपने कहा एक कार्बन आ गया, अब तीन टोटल चाहिए तो दो और चाहिए, तो दो आपने ये लगा लिए। तो जनरल फॉर्मूला इससे अगर मैं ड्राइव करूं तो जनरल फॉर्मूला बनता है बेटा C N H two N plus one C O H.
Two N plus one.
क्या फॉर्मूला बनता है? C N H two N plus one C O O H. और इस COOH वाले कार्बन को कंसिडरेशन में लाना जरूरी है। ये फॉर्मूला मेथेनोइक एसिड पे अप्लाई नहीं होता, बाकी सब पर अप्लाई होता है। क्यों? मेथेनोइक एसिड एक एक्सेप्शन है, क्योंकि मेथेनोइक एसिड में एक ही कार्बन होता है जो कार्बोक्सिलिक का कार्बन है, इसीलिए उसके शुरू की जो बैलेंसी है वो कार्बन से पूरी नहीं होती, बल्कि उसे हम हाइड्रोजन से पूरा करते हैं। उसके बाद ये फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। मसलन अगर मैं आपसे कहूं कि सेवन कार्बन का, बेटा मुझे जवाब चाहिए, सबका जवाब चाहिए, मान लो मैं आपसे कहूं सेवन कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड बनाए, तो नाम आपको पता है इसका क्या होगा? हेप्टेनोइक एसिड, यस और नो?
यस।
लेकिन जब आपको कहा जा रहा है सेवन कार्बन का बनाए तो याद रखिए कभी भी सी सेवन से शुरू ना करें, गड़बड़ हो जाएगी आपसे।
हाँ, क्योंकि एक कार्बन ऑलरेडी है।
आप हमेशा उल्टा शुरू करेंगे ताकि गड़बड़ ना हो।
Six.
क्या मतलब उल्टा बेटा लाइबा, कि पहले आपने सीओएच लिखा तो एक कार्बन ये आ गया, अब एक कार्बन आ गया तो अब रिमेनिंग कितने रह गए सेवन के लिए सिक्स, और फॉर्मूला
C six
Six.
क्या है C N H two N plus one, यानी हाइड्रोजन का जो नंबर होगा वो क्या होगा, double plus one which is thirteen, twelve plus one thirteen, तो C six H thirteen C O H, C six H thirteen C O H.
Thirty.
दोबारा देखो बेटा, ये सबको पता होना चाहिए। मिसाल के तौर पे मैं आपसे कहता हूं कि मुझे बताओ भाई कि डेकेनोइक एसिड का फॉर्मूला क्या होगा। डेकेनोइक एसिड, तो फॉर्मूला लिखने में हमेशा पहले क्या लिखेंगे, अब
C nine
C O O.
COH लिखेंगे, ताकि ये वाला कार्बन हमारे ना कॉन्शियस में आ जाए कि भाई ये वाला कार्बन हमने ऑलरेडी लिख लिया है।
C O H, हाँ। हम्म।
तो how many carbon we do we need more, nine
C nine
C nine.
carbon, C nine, और उस
Nine.
nine
पर हाइड्रोजन कितने लगे,
H nineteen.
H nine तीन।
double plus one, C nine H nineteen. बेटा बात समझ में आ रही है? सारा, सुल्तान, जयान, उमैर, मुनीजा, मसजा, माजिन,
Yes, sir.
आ रही आ रही है।
मोहम्मद नजीर, शकूर, शाइना, सबको क्लियर है बात?
Yes.
जी।
Yes sir.
आगे देखो एक और एग्जांपल देखते हैं। मैं आपसे कहता हूं कि एक कार्बोक्सिलिक एसिड है सेवनटीन कार्बन का, बताओ फॉर्मूला क्या होगा सेवनटीन कार्बन का, बताओ। पहले क्या लिखेंगे,
C sixteen H thirty three.
C such C O H C H C sixteen
फिर सी सिक्सटीन और H thirty,
H thirty.
H thirty three, हाँ।
H thirty three.
Three, three.
बेटा बात समझ रहे हो हमजा और बाकी मायरा, माज, मैं क्या मेंशन करना चाह रहा हूं, एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हमेशा पहले ना, क्योंकि देखो जब आप Exam में होते हो ना, आप टेंशन में होते हो। अब टेंशन में आपको एग्जामिनर ने कहा सेवन कार्बन का लिखें, आप C seven H fifteen C O H लिख दोगे, तो क्या ये हेप्टेनोइक एसिड का सही फॉर्मूला है, गलत है?
नहीं है गलत।
गलत।
ये किसका फॉर्मूला?
No, sir.
ये ऑक्टेनोइक एसिड हो गया, यस और नो,
Octanoic acid.
जी।
ठीक है ना। तो इसलिए ये अप्रोच ही आप रिस्क ही ना लो, आप सी सेवन से शुरू ही नहीं करो, आप हमेशा पहले याद रखो कि सी ओ एच लिखोगे, फंक्शनल ग्रुप लिखोगे, और फिर फंक्शनल ग्रुप में जब वो कार्बन लिख लोगे ना तो दिमाग फौरन से रिकॉल कर लेगा, अरे एक कार्बन तो लिख लिया, तो इसका मतलब है बाकी रिमेनिंग कार्बन हमने जो है वो डालने हैं। लाइबा, एम आई क्लियर बच्चे?
Yes, sir.
जी शहीर अब्बासी बेटा बात समझ में आ गई? जियाद, मरियम, फसीहा फातिमा, फातिमा।
Yes, sir.
Yes, sir. Clear.
अच्छा, इसके बाद आपके पास आपको पता है एस्टर भी एक ग्रुप आता है, लेकिन एस्टर चूंकि अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड को जोड़कर रिएक्शन के थ्रू बनाया जाता है, तो एस्टर को हम जब कंबाइन, जब रिएक्शन पढ़ेंगे तभी पढ़ेंगे, वरना अभी और खिचड़ा पक जाएगा नेमिंग में, वरना नेमिंग में हम साथ साथ उसकी नेमिंग भी कर सकते हैं, बट you all know, क्योंकि आप एक दफा पढ़ चुके हो तो आपको अंदाजा है कि स्टेरिफिकेशन के रिएक्शन में बनता है, तो वहां जब हम स्टेरिफिकेशन पढ़ लेंगे तो वहां समझना आसान होगा। तो अभी के लिए हमने चार क्लासेस की बात की बेटा, फिर रिकॉल कर लेते हैं कि भाई अगर नेमिंग पर हम चले जाते हैं तो नेमिंग में अल्क के साथ एन है, अल्क कहते हैं कार्बन चेन को, तो अल्क के साथ एन है, अल्क के साथ ईन है, अल्क के साथ एनोल है, अल्क के साथ एनोइक एसिड है। तो अब उस अल्क को हमने पता जान लिया कि मिथ इथ प्रॉप कर के जो है ना वो सफिक्स है, जो प्रीफिक्स हैं जो हमने इस्तेमाल करने हैं। और अगर सारे बॉन्ड सिंगल हैं, कार्बन हाइड्रोजन के हैं, तो वो अल्केन बन गया। अगर डबल बॉन्ड आ गया,
सर मीथेन और पेंटेन गैस होती है।
सॉरी,
मीथेन एंड पेंटेन तक जो हमारी नंबरिंग है, मीथेन टिल पेंटेन गैस होगी ना?
हाँ जी हाँ जी। क्या यहाँ तक सबको नेमिंग का बेसिक आइडिया और नेमिंग के थ्रू फॉर्मूला सही लिख लोगे?
Yes, sir.
Yes sir.
चलो बेहतरीन हो गया, बेहतरीन हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह।
Yeah.
अच्छा अब एक और बात जान लो बेटा जल्दी से, एक और बात जान लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। और वैसे तो ये इंडिविजुअली भी आएगी, जब हम इंडिविजुअल पढ़ेंगे ना तब भी आएगी, लेकिन अभी जब ये चार कंपाउंड लिखे तो मेरे जहन में अल्लाह ने डाला, साथ साथ बता दूं बेटा, आप इन क्लासेस को जो पढ़ रहे हो, अल्केन एक क्लास, अल्कीन एक क्लास, अल्कोहल एक क्लास, कार्बोक्सिलिक एक, एक, एक अलग क्लास, एस्टर एक अलग क्लास, मेरे बच्चे इन तमाम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को जब आप कंबस्ट करते हैं, कंबशन में डालते हैं, बर्न करते हैं, तमाम कोई भी रैंडमली उठा लीजिए, चाहे आप अल्केन उठा लें, चाहे आप एल्कीन उठा लें, चाहे आप अल्कोहल उठा लें, कोई भी, चाहे आप कार्बोक्सिलिक उठा लें, कोई भी, चाहे आप इवन एस्टर उठा लें, किसी भी कंपाउंड को जब आप कंबस्ट करेंगे, प्रोडक्ट आपके पास, अगर वो कंबशन कंप्लीट है तो प्रोडक्ट आपके पास आएगा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर।
Carbon dioxide and water.
और all of these reactions will be exothermic. ये सारे रिएक्शंस बेटा नोट करना अपने पास, कंबशन है ना, बर्निंग के रिएक्शन है, सारे रिएक्शन क्या होते हैं, एक्सोथर्मिक, हीट निकलती है जिसको हम फिर इस्तेमाल भी करते हैं। तो अल्कोहल को बर्न करेंगे तब भी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड को बर्न करेंगे तब भी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा। बर्निंग का रिएक्शन हमें O2 से पता चलता है। एस्टर को बर्न करेंगे तब भी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ही बनेगा, बशर्त ये कि कंबशन कैसी हो, कंप्लीट हो।
Complete.
कंप्लीट कंबशन का मतलब क्या होता है कि जब एक्सेस में हो, एयर की सप्लाई एक्सेस में हो, तो हम देखते हैं कि कंपाउंड कंप्लीटली कंबस्ट हो जाता है, एक्सेस ऑफ सप्लाई हो।
Excess.
तो याद रखना, इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि सर ने तो ये कंपाउंड का रिएक्शन नहीं कराया, ये कौन सा कंपाउंड आ गया। भाई सर ने कराया हो ना कराया हो, इन जनरल ये रूल सब पर अप्लाई होता है कि कोई भी अल्केन ले लें, कोई भी एल्कीन ले लें, कोई भी अल्कोहल ले लें, कोई भी कार्बोक्सिलिक ले लें, कोई भी एस्टर ले लें, जब आप उसको कंबस्ट करेंगे तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर ही बनेंगे अगर कंबशन कंप्लीट है। और अगर कंबशन इनकम्प्लीट है तो फिर क्या होता है, आपको स्कूल में पढ़ा होगा, फिर कार्बन मोनोऑक्साइड आ जाता है
Carbon monoxide, carbon monoxide.
Carbon monoxide.
या कार्बन आ जाता है, कार्बन सूट, या यानी वाटर तो बनता है लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की जगह या तो कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है या कार्बन सूट यानी कार्बन पार्टिकल्स प्रोड्यूस होते हैं। तो दैट्स द ओनली चेंज अगर इनकम्प्लीट कंबशन में आएगा। अब ये बताने का मकसद क्या है? ये बताने का मकसद ये है कि आपके जहन में एक सवाल पैदा हो कि जब किसी भी चीज की कंबशन कर रहे हैं तो सब में सेम ही प्रोडक्ट बन रहा है, तो फिर फर्क क्या आ रहा है? तो दो तीन बातें समझ लीजिए मेरे बच्चे। किसी भी कंपाउंड की जब हम कंबशन करेंगे, मान ले मान ले अल्केन की क्लास की बात कर रहे हैं, तो अल्केन में चाहे हम मीथेन को कंबस्ट करें या पेंटेन को करें या डीकेन को करें, तीनों की कंबशन में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा, एनर्जी रिलीज होगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। यस और नो?
Yes
Yes.
Yeah. Yeah.
लेकिन तीनों में फर्क क्या होगा बेटा? फर्क ये होगा कि मीथेन एक छोटा कंपाउंड है ना, तो उसको बर्न करने के लिए ऑक्सीजन कम लगी। ये बात एग्जामिनर बहुत घुमा के पूछेगा, जो कॉन्सेप्ट मैं अभी तुम्हें इन जनरल दे रहा हूं, एग्जामिनर मुझे अभी एग्जैक्टली सवाल याद नहीं आ रहा, लेकिन पास पेपर में पे, पेपर वन में ये सवाल मौजूद है, ये मुझे याद है कि जिसमें एग्जामिनर ने बड़ा घुमा के लेकर आया और जिस बच्चे को कॉन्सेप्ट नहीं है ना वो पागल ही हो जाएगा, और जिसको कॉन्सेप्ट है वो एक सेकंड में कर लेगा। क्या कि बेटा किसी भी कंपाउंड को कंबस्ट कर रहे हैं इनमें से, तो आप दें दें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा अगर कंप्लीट कंबशन हो रही है। फिर सर क्या बता रहे हैं कि कोई भी अल्केन ले लें, कोई भी अल्कीन ले लें, कोई भी अल्कोहल ले लें, कोई भी कार्बोक्सिलिक ले लें, कोई भी एस्टर ले लें, उनके प्रोडक्ट तो सेम है, लेकिन कंपाउंड टू कंपाउंड कुछ चीजों में कुछ चीजें कॉमन है, कुछ चीजें डिफरेंट है। मसलन कॉमन क्या है कि सबको जलाने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, सबको जलाने के लिए कार्बन जलाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा, लेकिन सबको जलाने के लिए क्या सेम ऑक्सीजन चाहिए होगी? The answer is no. Compound जितना छोटा होगा उतनी कम ऑक्सीजन लेगा जलने के लिए, और कंपाउंड जितना बड़ा होता जाएगा in terms of number of carbon उतनी ज्यादा ऑक्सीजन लगेगी उसे बर्न करने के लिए। तो इसका मतलब एक बात हमें समझनी पड़ेगी कि अगर मैं मीथेन को बर्न कर रहा हूं और उसके कंपैरिजन में मैं ऑक्टेन को बर्न कर रहा हूं, तो कहां हमें ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होगी? बोलो बेटा।
ऑक्टेन।
ऑक्टेन।
ऑक्टेन के लिए हमें ज्यादा ऑक्सीजन लगी, हालांकि प्रोडक्ट दोनों में इधर भी कार्बन डाइऑक्साइड है, इधर भी कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, इधर भी वाटर वेपर्स बनेंगे, इधर भी वाटर वेपर बनेंगे, लेकिन ऑक्सीजन हमें ऑक्टेन के लिए ज्यादा चाहिए होगी। और दूसरा क्या चेंज आएगा कि दोनों रिएक्शन एक्सो होंगे, इसमें भी हीट रिलीज होगी, इसमें भी हीट रिलीज होगी, लेकिन इसमें छोटा कंपाउंड है तो कम एनर्जी रिलीज होगी, और ये बड़ा कंपाउंड है तो एनर्जी भी बोलो बेटा ज्यादा रिलीज होगी।
ज्यादा रिलीज हो।
ज़्यादा रिलीज हो गई.
बेटा ये समझना, और ये जनरल बात है, कोई मुश्किल बात नहीं है।
ज्यादा रिलीज होगी हाँ।
यानी अब अगर ये कॉन्सेप्ट तुम्हें बात समझ में आ जाती है कि भाई कंबशन में प्रोडक्ट तो सेम है, लेकिन जैसे जैसे कंपाउंड बड़ा होता जाता है in terms of number of carbon, वैसे वैसे उसको बर्न करना मुश्किल होता जाता है, ऑक्सीजन ज्यादा लगती है, लेकिन जब वो एनर्जी देता है तो एनर्जी भी फिर ज्यादा ही प्रोड्यूस होती है। Is that clear?
Yes.
Yeah. So what about the carbon dioxide and water?
Yes sir.
Will they be the same amount?
Sorry,
Will the carbon dioxide and water be the same amount?
no, obviously not. जाहिर है जब मीथेन में एक कार्बन है तो amount of carbon dioxide will be less, ठीक है, amount of carbon dioxide will be less.
ना वही चेक कर रहा.
जो ऑक्टेन है इट कंटेन्स मोर कार्बन, या इसी तरह अगर हम इसमें बात कर लें हाइड्रोजन वाटर की, तब भी अमाउंट ज्यादा होगी। तो अमाउंट की टर्म में भी जो बड़ा कंपाउंड होगा उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा प्रोड्यूस होगी, जो बड़ा कंपाउंड होगा उसमें वाटर ज्यादा प्रोड्यूस होगा।
Yeah.
तो ये बात हमें पता होने का फायदा क्या है? अब मुझे जो पास पेपर का एमसीक्यू थोड़ा कच्चा पक्का याद आ रहा है, उसमें क्या था, उसमें सवाल था, चार इक्वेशंस दी हुई थी, एक मीथेन की इक्वेशन दी हुई थी, फिर एक ईथेन की इक्वेशन दी हुई थी सी टू एच सिक्स की, फिर एक सी थ्री एच एट की इक्वेशन दी हुई थी, एक सी फोर एच टेन की इक्वेशन दी हुई थी, और एक सी फाइव एच टेन, या तीन या चार इक्वेशन थी बहरहाल। और आपको कंबशन इक्वेशन लिखी हुई थी ओ टू के साथ।
बिल्कुल सिंपल सा सवाल था कि भाई कौन से रिएक्शन में सबसे ज्यादा मोल्स ऑफ ऑक्सीजन भी लगेंगे और सबसे ज्यादा मोल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होंगे। तो अब बच्चे क्या करते हैं, इसकी बैलेंसिंग करने बैठ जाते हैं, हैं यूं लिखा हुआ था सवाल, तो अब जाहिर है बैलेंसिंग नहीं हुई हुई थी, तो बच्चे क्या कर रहे हैं, इसकी बैलेंसिंग करने बैठ गए कि भाई बैलेंस करें, क्योंकि जाहिर है जब आप बैलेंस करते हैं इक्वेशन को तो आप नंबर लगाते हो ना मोल्स के, कि भाई इसके कितने मोल होंगे, इसके कितने मोल होंगे। तो भाई बैलेंसिंग से पहले आपको आइडिया हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया आपने कि जैसे जैसे कंपाउंड बड़ा होता जाता है in terms of number of carbon, तो उसको बर्न करने के लिए we need more and more moles of oxygen, yes और नो?
Yeah.
और कार्बन डाइऑक्साइड के मोल्स भी उसी तरह से ज्यादा से ज्यादा बनेंगे, वाटर भी ज्यादा बनेंगे, एनर्जी भी ज्यादा से ज्यादा रिलीज होगी। तो बेटा ये जो हमने अभी क्लासेस पढ़ी हैं, to for all of these classes it is true कि किसी को भी कंबस्ट करेंगे तो कंप्लीट कंबशन में we will get carbon dioxide and water, और इनकम्प्लीट कंबशन में instead of carbon dioxide we will get carbon monoxide और कार्बन सूट। और secondly all of these reactions will be exothermic. However as the number of carbon increases in any class, alcohol में देख लें,
Heat produced
जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन बढ़ेंगे वैसे वैसे ऑक्सीजन के मोल्स की रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगी। अब्दुल्ला मोहम्मद, मोहम्मद शकूर, शाइना, रोमैसा, वैसे वैसे कार्बन की ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, वैसे वैसे एनर्जी प्रोडक्शन भी ज्यादा होगी अवैस, और वैसे वैसे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का कंटेंट भी बढ़ जाएगा। Are we all clear in this concept?
Yes sir.
कोई मसला तो नहीं है किसी को यहां तक? कोई सवाल है बताओ, बताओ बेटा।
No.
Maryam, Dayan, Shaina, Abdullah Ashfaq,
No sir.
No, नहीं सर।
तारा, मुनीजा, हसीना, जोहा, क्लियर है?
सर
अच्छा अब आ जाओ बेटा, ये तो हो गई बेसिक सी नेमिंग और उसकी जनरल फॉर्मूले का अंदाजा हो गया, नेमिंग का हो गया। कार्बोक्सिलिक, अवेश कार्बोक्सिलिक के फॉर्मूले में किस चीज का ध्यान रखना है समझ गए ना?
जी सर। सर एक सवाल था।
हाँ बोलो बेटा।
सर आप इतना अच्छा क्यों पढ़ाते हैं?
अबे यार आगे चलो मेरे बच्चे, अब आगे अब आ जाते हैं बेटा ये उस कॉन्सेप्ट पर जो कि पेपर टू में तो बहुत ज्यादा आता है, पेपर वन में एमसीक्यू में आ जाता है कभी कभी, पेपर टू में बहुत आता है, और वो है कॉन्सेप्ट या नोट होमोलोगस सीरीज पर।
Good question. Good question.
आप अगर पेपर टू अटेम्प्ट करते रहे हो, थ्योरी के पेपर में आपने कई दफा देखा होगा, सवाल आ जाएगा define homologous series and write down its two और थ्री कैरेक्टर्स, बहुत आता है सवाल। तो ये सीधा सीधा मैं कहता हूँ बोनस क्वेश्चन है, मुफ्त के मार्क्स।
सर इतने आसान सवाल नहीं आते उसमें पेपर टू में सर, बहुत घुमा फिरा के आते हैं।
क्या अभी देखोगे Past Papers में आए होंगे चंदा, टेंशन नहीं लेना।
आते हैं, मैंने देखा।
होमोलोगस सीरीज तो बिल्कुल छोटा सा नोट है। अभी चूंकि आप लोगों ने ये अभी ताजा ताजा पढ़ा है ऊपर classes, classes of organic compound, तो ये समझना और रिलेट करना और भी आसान हो गया है कि होमोलोगस सीरीज क्या होती है। भाई आपने स्कूल में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, तो अगर कोई बताना चाहे तो बता भी सकता है, नहीं तो मैं डेफिनेशन लिखता हूं। दी क्लास ऑफ, क्या डेफिनेशन होती है? The class of organic
Organic compound
Same functional.
compound, yes please,
in which any two Members of series
Which two?
in which two consecutive या successive members differ
differ each other by CH2.
differ from each other. जी रुमैसा मुबशिर, ऐसा ही होता है? मायरा वागले, बाय बॉन्ड CH2, यानी एक कार्बन और दो हाइड्रोजन, वो ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लास, वो कोई भी क्लास ऑर्गेनिक कंपाउंड की, मायरा रुमैसा जवाब क्यों नहीं आ रहा बेटा? वो ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लास जिसमें कोई भी दो कंसेक्यूटिव मेंबर, साद और मरियम और माज और आयशा, वो कोई भी दो कंसेक्यूटिव मेंबर्स अगर हम लेते हैं तो उनमें एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का फर्क हो, तो इस क्लास को हम होमोलोगस सीरीज का नाम दे देंगे।
Yes, sir.
मसलन हमने जो क्लासेस देखी, आए देखते हैं उसमें अल्केन में हमने देखा था क्या फॉर्मूला था, जनरल फार्मूला C N H two N plus two.
2n plus
उस अकॉर्डिंग अगर मैं पांच एग्जांपल लिखूं जरा देखो, तो मीथेन का फॉर्मूला क्या था सी एच फोर, ईथेन का फॉर्मूला क्या होगा सी टू एच सिक्स, फिर C three double plus two करेंगे तो H eight, C four H ten और सी फाइव एच ट्वेल्व। अब ये देखो कोई भी दो सक्सेसिव मेंबर्स देखोगे तो कितना डिफरेंस नजर आ रहा है दोनों में, एक कार्बन और
Twelve.
टू का।
C H two.
क्या है अवेश, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस दिख रहा है,
CH2
Yes sir.
तो इसका मतलब है एज दी, क्या ये जो एग्जांपल है क्राइटेरिया ऑफ द डेफिनेशन को फुलफिल कर रही है? बिल्कुल कर रही है। तो क्या नबीहा मैं इसको होमोलोगस सीरीज का नाम कह दूंगा कि अल्केन एक होमोलोगस सीरीज है?
जी सर।
जी नबीहा क्लियर है बेटा बात, जोर से बोलो बेटा।
Yes sir.
जी अब्दुल्ला मोहम्मद फसीहा फातिमा समझ में आ गया तुम्हें? हमजा राहिल, अयान हम,
Yes sir.
यस सर, आ गया समझ।
ठीक है। अच्छा दूसरी एग्जांपल देखें, हम कहते हैं शायद अल्केन है अल्कीन नहीं हो, तो अल्कीन को भी टेस्ट कर लेते हैं। अल्कीन का जो फॉर्मूला क्या था C N H two N. अब जनाब इसको भी एग्जांपल से टेस्ट करते हैं। तो पहली अल्कीन कहाँ थी? सी टू एच से शुरू थी, C two H four, C three H six, C four double plus double कर रहे हैं, सी फाइव एच टेन। तो अब क्या हर दो मेंबर्स में सी एच टू का डिफरेंस आ रहा है?
H ten. हाँ।
Yes. Yes sir.
दो कंसेप्ट, तो ये भी होमोलोगस सीरीज हो गई। अच्छा फिर जरा अल्कोहल को चेक कर लेते हैं। हाँ, अवेश हो सकता है अल्कोहल ना हो, अल्कोहल कोई यूनिक सीरीज हो, अल्कोहल को देख लेते हैं। तो अल्कोहल का जनरल फॉर्मूला क्या था अवेश? C N H two N plus one O H.
plus 1
O H.
आपने कहा सर ये यूनिक फॉर्मूला है, इसमें हो सकता है कि फॉलो ना हो रहा हो, तो देखते हैं पहला फॉर्मूला क्या है सी एच थ्री ओ एच, दूसरा फॉर्मूला क्या है C two H five O H, C three H seven O H, भाई डबल प्लस वन कर रहे हैं ना अवेश, C four H nine O H, C five H बोलो ना
Yes.
11.
इलेवन ओ एच।
Eleven.
अब मुझे बताओ क्या इनमें अगर डिफरेंस देखना शुरू करोगे तो क्या तुम्हें नजर आ रहा है डिफरेंस एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का ही है? क्योंकि देखो ओ एच ओ एच सेम है, कार्बन बढ़ा और दो हाइड्रोजन बढ़ गए, सी एच टू का डिफरेंस। कार्बन बढ़ा, दो हाइड्रोजन बढ़ गए, सी एच टू का डिफरेंस। कार्बन बढ़ा, दो हाइड्रोजन बढ़ गए, सी एच टू का डिफरेंस। तो इसमें भी हम क्या देख रहे हैं, सारे मेंबर्स में सी और एक, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है। यस और नो?
Yes.
Yes sir.
Yes.
अच्छा, अब आप कहें कि सर सब में फॉलो हो रहा है, शायद कार्बोक्सिलिक एसिड में ना हो रहा हो।
Yes sir.
लाइबा, आपके दिल में उम्मीद जागी कि कार्बोक्सिलिक एसिड ये वाला शायद होमोलोगस ना हो, तो देख लेते हैं अभी कि ये होमोलोगस क्या फॉर्मूला था, C N H two N plus one C O O H.
One plus one.
पहले वाले कार्बोक्सिलिक एसिड से शुरू करते हैं। पहला वाला कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मूला क्या था बच्चों? H सी ओ एच।
H C O H.
दूसरा क्या था? सी ओ एच लिखेंगे, फिर एक
C
C C
कार्बन लगा के
C O H C C
C O.
एच थ्री, फिर C two H five C O H,
C C three H seven
ऐसे ही लिखेंगे ना फॉर्मूला। अब अगर आप इन पर गौर करो तो बेटा सी ओ एच सी ओ एच सब सेम चल रहा है, डिफरेंस किसका आ रहा है जरा गौर से देखो। यहाँ देखो दोनों में किसका डिफरेंस है, एक कार्बन ऐड हुआ और
E
C H.
दो हाइड्रोजन ऐड हुए। यहाँ देखो एक कार्बन बढ़ा, दो हाइड्रोजन बढ़े, यस और नो? एक कार्बन बढ़ा, दो हाइड्रोजन बढ़े।
Yes sir.
अवैस, नबिया, हुरिया नजर आ रहा है नहीं आ रहा? मायरा,
Yes sir.
Yes, sir.
तो मालूम हुआ कि जितनी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लासेस हम पढ़ रहे हैं वो सारी ही होमोलोगस सीरीज की एग्जांपल्स हैं। यस और नो?
Yes, sir. Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
अच्छा, अब याद रखना जब पेपर टू में नोट आएगा, नोट आएगा तो नोट में मैंने हमेशा बच्चों को बताया अगर चार नंबर का नोट आ गया तो एक नंबर डेफिनेशन का होगा, एक नंबर एग्जाम्पल का होगा।
Yes sir.
अगर आपने एग्जाम्पल नहीं दी, सारी देने की जरूरत नहीं है, लेकिन किसी एक एग्जाम्पल को इस तरह जैसे मैंने दिया है वैसे लिखना होगा। सिर्फ ये नहीं कि अल्केन बस लिख दिया, बाप पे एहसान नहीं किया कि लिख दिया अल्केन लिख दिया, खुद ही हाँ, समझ जाओ खुद ही। नहीं, एग्जाम्पल देने का तरीका है कि जब आप होमोलोगस सीरीज में नोट लिखेंगे चार नंबर का या पांच नंबर का, तो उसमें एक नंबर डेफिनेशन का होगा, एक नंबर एग्जाम्पल का होगा और बाकी बचे हुए नंबर प्रॉपर्टीज के होंगे। तो इसलिए एग्जाम्पल अगर आप छोड़ देते हैं तो आपको पूरे मार्क नहीं मिलेंगे। आपने डेफिनेशन लिखी और प्रॉपर्टी लिख दी तो आपको एग्जाम्पल का मार्क नहीं मिलेगा, मुफ्त में मार्क कटेगा। ये तो बिल्कुल ही मतलब, अ, इंतहाई हलवा किस्म का कॉन्सेप्ट है, अगर ये भी ना आता हो तो जाड़े थूड़े मकोड़े वाली बात है। ठीक हो गया। तो अब आ जाते हैं भाई होमोलोगस सीरीज तो हमने फ-, समझ ली कि क्या होती है, देखना भी सीख गए। तो हमें होमोलोगस सीरीज जब हम ये कहते हैं कि कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लास एक होमोलोगस, अ, सीरीज है तो उसका फायदा क्या होता है, तो इसको हम लिखने जा रहे हैं प्रॉपर्टीज ऑफ होमोलोगस सीरीज। ये एमसीक्यू में भी घुमा घुमा के आ जाता है, तो अगर बात सही पता ना हो तो वहां पर गलती हो सकती है। प्रॉपर्टीज ऑफ होमोलोगस सीरीज। लाइबा समझ तो कुछ भी नहीं आ रहा ना बेटा? बेटा
नहीं सर, आ रहा है समझ।
लाइबा ने भी आंसर वैसे ही दिया, नहीं सर से शुरू किया है। चलो जी माजिन, माजिन, ये माजिन को तो हमने शहजादा डिक्लेयर कर दिया है। माजिन शहजादे हैं हमारे, ठीक है। ये जो है बस karachi की बरसात की तरह कभी आ जाते हैं और फिर कभी पूरे पूरे साल के लिए गायब हो जाते हैं। है भाई माजिन?
ऊपर से बोलता ही नहीं है क्लास में आके, गूंगा बना रहता है। अल्लाह के वली क्या कर रहे हो तुम भाई? जो जितना बढ़ चढ़ के हिस्सा लेगा क्लास के अंदर उसको उतना फायदा होगा। ये पचास दफा समझा चुका हूं मैं, लेकिन पता नहीं ढीठ हो, मेरे ख्याल है एक दुम है जो टेढ़ी से सीधी हो सकती है, लेकिन आप लोगों के बारे में कहना कुछ मुश्किल लग रहा है मुझे। जी शहीर अब्बासी, बात समझ तो नहीं आ रही बेटा यहाँ तक? शहीर अब्बासी,
सर आ रही है।
चलो शहीर क्या हुआ आज फिर इंजेक्शन ले लिया क्या हीरोइन वाला? आवाज इतनी नशेड़ी जैसी क्यों लग रही है तुम्हारी मुझे?
सर नींद आ रही है।
क्या है?
नींद आ रही है।
अच्छा, पढ़ाई करते हुए नींद आती है, वैसे रातों को जागने में तुम लोग हातिम ताई हो, तीन तीन साढ़े तीन तीन बजे तक तुमने जाके चिट चैट करनी होती है, और अब जो है ना पढ़ाई के नाम से नींद आ रही है। बहरहाल चलो आगे चलते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ होमोलोगस सीरीज। भाई चूंकि आप सब स्कूल में पढ़ चुके हैं, मैं भी पहले पढ़ा चुका हूं, तो जरा आप थोड़ा पार्टिसिपेट करें तो अच्छा होगा, सबका रिकॉल हो जाएगा। जी किसी भी होमोलोगस सीरीज की क्या बेसिक प्रॉपर्टीज होती है? Number one,
All members have similar chemical properties.
Very good. पहला क्या होता है बेटा? All members of one homologous series show similar chemical या केमिकल बिहेवियर।
Chemical properties.
जो केमिकल बिहेवियर अवेस या केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, मसलन मीथेन जिस तरह से रिएक्ट करेगी, हम आगे जाके पढ़ेंगे कि मीथेन सब्स्टिट्यूशन करती है, तो जब मीथेन सब्स्टिट्यूशन करेगी तो सिर्फ मीथेन नहीं करेगी, इथेन भी वही सब्स्टिट्यूशन करेगी, प्रोपेन भी वही सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करेगा, डीकेन भी वही सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करेगा। क्यों? क्योंकि एक मेंबर, एक क्लास के जो होमोलोगस सीरीज के मेंबर होते हैं उनका केमिकल बिहेवियर सेम होता है, तो इसलिए जिस तरह एक रिएक्ट करेगा बाकी भी उसी पैटर्न में रिएक्ट करेंगे। Are we clear?
Yes, sir.
Yes sir.
लेकिन इसमें एक अगली बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वो क्या है कि द फिजिकल प्रॉपर्टीज, ये इंपॉर्टेंट है। बच्चे दो तरह के पाए जाते हैं, एक को लगता है केमिकल सेम होगी, फिजिकल डिफरेंट होगी, ये बात मुकम्मल गलत नहीं है लेकिन मुकम्मल ठीक भी नहीं, और दूसरों को लगता है कि सब कुछ ही सेम होगा, केमिकल भी सेम होगा, फिजिकल भी सेम होगा। नहीं बेटा बच्चा, फिजिकल प्रॉपर्टीज में अगर हम बात करें, the physical properties
Are not same.
change in a regular trend, same नहीं होती, और ये मेंशन करना भी जरूरी है, सेम तो नहीं है लेकिन उनमें एक रेगुलर ट्रेंड होता है। फिजिकल प्रॉपर्टी से मुराद क्या है? फिजिकल प्रॉपर्टी से मुराद है boiling point, melting point, density. तो आप ये Past paper में भी देखोगे बेटा, पास पेपर में भी देखोगे ये चीज, स्टेट।
Viscosity.
ठीक है ना, कि आपको वो ट्रेंड देता है, आपको एक इंफॉर्मेशन दे देता है और दरमियान का डेटा गायब कर देता है। तो बेसिकली फिजिकल प्रॉपर्टीज में एक रेगुलर ट्रेंड है। मसलन मैं अगर मीथेन से तुम्हें बताऊं, मीथेन गैस है, फिर ईथेन गैस है, फिर प्रोपेन गैस है, फिर ब्यूटेन गैस है, पेंटेन गैस है, हेक्सेन से लिक्विड आना शुरू हो गए, लिक्विड, फिर हेप्टेन लिक्विड, फिर ऑक्टेन लिक्विड, फिर नोनेन लिक्विड, फिर डेकेन भी लिक्विड, फिर डाई अनडेकेन, बाईडेकेन, यानी बारह चौदह कार्बन तक लिक्विड ही चलते हैं। फिर चौदह कार्बन के बाद सॉलिड आना शुरू हो जाते हैं। तो एक रेगुलर ट्रेंड नजर आ रहा है कि पहले गैस है, फिर लिक्विड है, फिर सॉलिड है। इसी तरह मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट में भी हम देखते हैं कि जितना छोटा कंपाउंड होगा उसका मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट उतना कम होगा। जैसे जैसे कंपाउंड बड़ा होता जाएगा, बॉन्ड ज्यादा होते जाएंगे, तो मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट भी बच्चों क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा।
बढ़ता जाए।
तो बेसिकली आपको बात पूरी समझनी है कि केमिकल बिहेवियर तो सेम होगा। केमिकल बिहेवियर सेम होने का मतलब है कि अगर एक कंबशन कर रहा है दूसरा भी वैसे ही करेगा, अगर एक सब्स्टिट्यूशन कर रहा है तो दूसरा भी सब्स्टिट्यूशन करेगा, अगर एक एडिशन कर रहा है तो दूसरा भी एडिशन करेगा, अगर एक डिहाइड्रेशन कर रहा है तो दूसरा भी डिहाइड्रेशन करेगा, अगर एक एलिमिनेशन कर रहा है तो दूसरा भी एलिमिनेशन करेगा। ये है केमिकल बिहेवियर सेम होने का। और फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होने का मतलब क्या है कि भाई जो उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी है जिनमें melting point, boiling point, density, state, ये बेसिक प्रॉपर्टीज आती हैं, तो बेटा ये सेम तो नहीं होती, लेकिन इनमें चेंज होने का एक रेगुलर ट्रेंड नजर आएगा आपको। और वो रेगुलर ट्रेंड क्या है कि जैसे जैसे आप छोटे से बड़े कंपाउंड की तरफ जाओगे, melting point, boiling point, density और स्टेट, ये सारी चीजें बढ़ेंगी, कॉम्प्लेक्स होती चली जाएंगी। तो होमोलोगस सीरीज की प्रॉपर्टीज में पहली प्रॉपर्टी केमिकल बिहेवियर का सेम होना, दूसरी प्रॉपर्टी उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज का डिफरेंट होना लेकिन एक रेगुलर ट्रेंड में चेंज होना। और इसका फायदा क्या है अवेश, कि जब एक रेगुलर ट्रेंड है तो अगर मुझे दरमियान में किसी मेंबर की प्रॉपर्टी नहीं पता तो क्या मैं ट्रेंड के थ्रू प्रिडिक्ट कर सकता हूं? बोलो भाई।
Yes sir.
Yes sir.
मसलन इस तरह बहुत सवाल आ जाता है, इस तरह बहुत ज्यादा सवाल आता है। मान लो कि वो कहता है एक कार्बन का कंपाउंड है, एक होमोलोगस सीरीज है, उसमें कहता है एक कार्बन का कंपाउंड है, उसका लेट्स से बॉइलिंग पॉइंट है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, फिर दो कार्बन का कंपाउंड है उसका है टेन डिग्री सेल्सियस, फिर थ्री कार्बन का कंपाउंड है उसका है let's say seventy degree Celsius, four carbon का कंपाउंड है लेट्स से उसका है हंड्रेड एंड नाइनटी डिग्री सेल्सियस। अब फाइव कार्बन का कंपाउंड यहां पर वो कर देगा डैश, क्वेश्चन मार्क कर देगा, या बाद में फाइव कार्बन पे कर देगा, आगे सिक्स कार्बन का डेटा दे देगा कि सिक्स कार्बन का है लेट्स से फोर हंड्रेड, या फोर हंड्रेड भी नहीं है, मान लो कि है एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो ये क्या है, पहली चीज तो आप देखो ट्रेंड नजर आ रहा नहीं आ रहा कि जैसे जैसे कार्बन बढ़ रहे हैं बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग जो भी डेटा देंगे तो बढ़ रहा है।
No, there's no trend.
यस और नो
हाँ बस वही एक है।
भाई, डेटा बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा?
बढ़ रहा है।
और रीजन क्या है, रीजन अभी समझ लो बेटा कि जैसे जैसे स्ट्रक्चर बड़ा होता है, अवेस, हमजा, जयान, बेटा नंबर ऑफ बॉन्ड बढ़ते हैं ना, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला मोहम्मद एंड अब्दुल्ला अशफाक, बॉन्ड बढ़ते हैं, और बॉन्ड
हाँ बराबर।
Yes sir.
बढ़ते हैं तो जाहिर है boiling point,
Yes sir.
Yes sir, ऐसे ही है।
melting point सब टेम्परेचर ज्यादा देना पड़ता है।
Yes sir.
बड़ा सिंपल सा रॉकेट साइंस है, यानी आसानी से समझने वाली कॉन्सेप्ट है लाइबा कि जब कार्बन कार्बन का बॉन्ड बढ़ता जाता है ना तो उसको ब्रेक करना मुश्किल होता जाता है, जिसके लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है, इसीलिए हमें मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता हुआ दिख रहा है। फसीहा, लाइबा, एम आई क्लियर बेटा?
सर ये कार्बन एटम्स पे डिपेंड करता है।
जी जी, कार्बन कार्बन बॉन्ड्स पे डिपेंड करता है। हसीना, साद, क्लियर है? अच्छा, तो अब मुझे बताइए, मैंने क्वेश्चन मार्क जो डाला है, क्या ख्याल है मोस्ट लाइकली वैल्यू, क्या ये वैल्यू 180 हो सकती है?
नहीं सर।
नहीं।
नहीं।
850 हो सकती है?
नहीं।
नहीं।
मोस्ट लाइकली वैल्यू क्या होगी? चलो देखता हूँ कौन सबसे करीब तुक्का कौन लगाता है।
फोर हंड्रेड के आसपास।
450.
Three fifty. Three fifty.
350।
400.
Sir मैंने बताया था थ्री फिफ्टी।
कैसे अंदाजा लगा रहे हो?
सर लग रहा है बस।
डिफरेंस बढ़ता जा रहा है। 10 से 10 में आप आए तो आपको 30 यूनिट का डिफरेंस नजर आया, यहाँ से आए तो आपको 30 के बाद कितने यूनिट का डिफरेंस नजर आया?
हाँ।
60 यूनिट्स का। उसके बाद यहाँ आए तो 70 से 190 हुआ, कितना डिफरेंस हो गया? 120 यूनिट्स का।
120।
समझ में आ रही बात? तो इसका मतलब डिफरेंस वो कम से कम भी यहाँ पर 240 यूनिट का होगा, है ना?
Oh.
कम से कम भी कम से कम भी 240।
240।
तो कम से कम 240 का मतलब है 190 में अगर 240 में
350, हाँ।
Yeah, so I said 430.
तो कितना बन जाएगा ये?
Three fifty.
430. नहीं, 430.
430.
Four thirty, four thirty.
So I, I said 450. It's the closest. I said 450. It's the closest.
हाँ, तो 430 यानी मिनिमम आंसर आपका 430 अबव होना चाहिए। और 430 अबव का मतलब ये नहीं कि 650 कर दो इसको। आपने कैसे ट्रेंड, आपको ट्रेंड रीड करना पड़ेगा बेटा। नहीं, अब इसका मतलब है मास 300 टू 350 गलत हो गया ना। देखो हमने ट्रेंड रीड किया, अब ट्रेंड में क्या रीड करना है सिर्फ ये नहीं देखना बढ़ रहा है, हमने ये भी देखना है कि किस प्रोपोर्शन में बढ़ रहा है। तो अगर आप प्रोपोर्शन देखो तो पहले वाले में 30 यूनिट्स का फर्क था, दूसरे में 60 यूनिट का फर्क था, तीसरे में 120 का। तो उस लिहाज से जब हम ट्रेंड को देखेंगे तो मिनिमम वैल्यू 430 पे जाके लैंड कर रही है। अगर आप 300 या 350 लिख रहे हो तो आंसर गलत हो जाएगा। माज, इज दैट क्लियर? लाइबा?
Yes sir.
Yes, sir.
जी बेटा, रुमैसा मुबशिर, मरियम खान, बात समझ में आई? इंशरा शादमान, हुरिया नबिया?
Yes, sir.
ठीक है ना? तो बात कहां से निकली कि फिजिकल प्रॉपर्टीज में एक रेगुलर ट्रेंड होता है। तो रेगुलर ट्रेंड में कई दफा आप इस तरह के क्वेश्चन देखोगे, पेपर टू के अंदर ही आते हैं, पेपर वन में यूजुअली नहीं आते इस तरह के सवाल, तो पेपर टू में ही आते हैं। तो उसमें किसी पार्ट में पूछा होता है कि अननोन वैल्यू बताइए, तो उसमें सिर्फ वैल्यू नहीं बकनी है बल्कि उसको जरा केयरफुली देखना है कि भाई ट्रेंड तो ठीक है, आपको समझ में आ गया इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, जो भी ट्रेंड होगा, लेकिन उसमें जो डिफरेंस की प्रोपोर्शनैलिटी है ना बेटा, उसको भी समझना है, उसको भी अंदाजा करना है और उसके अकॉर्डिंग। तो अब जैसे बच्चे ने 300 टू 350 लिखा, तो जब हमने डिफरेंस की प्रोपोर्शनैलिटी को समझा तो हमें अंदाजा हुआ कि भाई ट्रेंड के हिसाब से तो 300 350 ठीक था, लेकिन जो प्रोपोर्शनैलिटी डिफरेंस आ रहा है उस लिहाज से 300 350 नहीं होगा, वैल्यू कम से कम भी 430 होगी। तो अगर 300 350 लिख रहे हो आप तो गलत हो जाएगा। क्लियर है माज? माज बात समझ आ गई बेटा?
Yes, sir.
अब्दुल रहमान राना, अयान हम्बल, बात क्लियर है?
Yes, sir.
अयान हम्बल, अब्दुल रहमान राना, आवाज आ रही है? हेलो शाइना, शकूर, शहीर, मेरी आवाज आ रही है तुम लोगों को?
Yes yes
जी सर, आवाज आ रही है सर, आवाज आ रही है।
सर।
ओके ओके। अब हमने क्या कहा बेटा, प्रॉपर्टीज ऑफ होमोलोगस सीरीज में पहली प्रॉपर्टी हमने कहा केमिकल बिहेवियर का सेम होना, यानी अगर एक एडिशन कर रहा है तो दूसरा भी एडिशन करेगा, एक कंबस अपना सब्स्टिट्यूशन कर रहा है तो दूसरा भी सब्स्टिट्यूशन ही करेगा, एक डिहाइड्रेशन कर रहा है तो दूसरा भी डिहाइड्रेशन ही करेगा।
substitution करेगा।
सेम केमिकल बिहेवियर शो करेंगे। फिजिकल प्रॉपर्टी सेम नहीं होंगी, but they will change in a regular trend. Is that clear Halima?
Yes.
तीसरी प्रॉपर्टी जी, इसके अलावा बताइए शाबाश, दो प्रॉपर्टीज, तीसरी प्रॉपर्टी।
Two members differ by uh, पूरे यूनिट्स।
बिल्कुल सेम सेम किसकी लाइन में डिस्टर्बेंस है बेटा?
यार म्यूट करो।
जिसकी लाइन में डिस्टर्बेंस है प्लीज म्यूट रखें बेटा। अगला पॉइंट बहुत आसान है। टू मेंबर्स ऑफ या टू कंसेक्यूटिव या successive members, two consecutive members differ by 14 AMU, 14 AMU, 14 atomic mass unit in mass.
Gram
ठीक है, या आप 14 ग्राम लिख लें तो फिर आप लिख 14 ग्राम भी लिख सकते हैं, AMU लिखें ग्राम, ठीक है।
per mole.
14 ग्राम का डिफरेंस होगा मॉलिक्यूलर मास के अंदर। अगर 14 ग्राम लिखेंगे तो फिर मॉलिक्यूलर मास का वर्ड आ जाएगा। भाई 14 कैसे बन रहा है अवेश? ये हर दो मेंबर में 14 का डिफरेंस कैसे हो रहा है? क्योंकि डिफरेंस आ रहा है एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का। अब हम chemistry इतनी तो पढ़ चुके हैं कि हमें पता है कि कार्बन का मास कितना होता है, एटॉमिक मास 12, और हाइड्रोजन का कितना होता है यहाँ पर 1 इंटू टू, तो क्या 12 प्लस 2 14 बन जाएगा यहाँ पर?
सी एच टू का। Two.
Two.
Yes.
Sir.
जब आप कहते हो हर जगह पे 14 का डिफरेंस है, तो 14 का डिफरेंस हमजा राहिल कैसे आ रहा है कि हर जगह रुमैसा जब डिफरेंस एक कार्बन दो हाइड्रोजन का है तो that will contribute 14 units to the mass.
Yes sir.
तो हर दो मेंबर्स में जो डिफरेंस होगा वो 14 यूनिट्स का ही होगा। तो मेरे बच्चा ये हो गया होमोलोगस सीरीज का नोट कंप्लीट। होमोलोगस सीरीज की डेफिनेशन आपको आ गई, पूरी याद हो जानी चाहिए। फिर एग्जाम्पल लिखना लाजमी है। फिर प्रॉपर्टीज में आपको केमिकल प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टी और मास का डिफरेंस मेंशन करना होगा। Are we all clear?
Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
बेहतरीन हो गया मेरे बच्चे। आज की क्लास का लास्ट डिस्कशन हम करना चाह रहे हैं क्रैकिंग। आज की क्लास का लास्ट डिस्कशन होने जा रहा है और इंट्रोडक्शन वाला जो यूनिट था वो पूरा खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। और फिर कल इंशाल्लाह जब हमारा सेशन शुरू करेंगे तो पहले इंट्रोडक्शन वाले क्वेश्चंस के Past Papers करेंगे और फिर हम जो है वो अल्केन की बाकायदा chemistry स्टार्ट करेंगे। आज की क्लास का लास्ट टॉपिक लिखने जा रहे हैं बेटा, क्रैकिंग।
ठीक है जी। अब क्रैकिंग जो है वो एक नोट की फॉर्म में भी आ सकती है थ्योरी में, आपको क्रैकिंग के एमसीक्यू भी नजर आ सकते हैं। क्रैकिंग या इसका दूसरा नाम होता है पायरोलिसिस, क्रैकिंग या पायरोलिसिस। बेटा cracking as the name suggest, crack करना, तोड़ना, ठीक है ना। तो डेफिनेशन से ही आप समझ जाओगे कि क्या है इट इज। और डेफिनेशन में मैं जानबूझ के ऐसे वर्ड्स लिखूंगा जिससे कॉन्सेप्ट भी अच्छा बन जाए। क्या है cracking? The process of breaking down
Large hydrocarbon.
large usually less useful hydrocarbons to produce
Smaller, more useful hydrocarbon.
smaller usually. रुमैसा मुबशिर आवाज आ रही है? रुमैसा का कोई जवाब नहीं आ रहा। मायरा वागले मौजूद हैं? मायरा वागले,
Yes, sir.
अरे मायरा क्या हो गया, इतनी मरियल आवाज आ रही है। मेरा बच्चा क्या लिखा हमने? अवेस, हमजा, बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, क्रैक करना। यानी अगर कॉन्सेप्ट के हिसाब से लाइबा बात की जाए तो बिल्कुल सिंपल सी बात है कि बड़े कंपाउंड को छोटे कंपाउंड में तोड़ना, यही लिखा है ना हमने। लेकिन थोड़ा टेक्निकल तरीके से लिखा है कि ब-, और इसमें डिटेल कवर टेक्निकल क्या हो रही है कि मेरे बच्चे हमने कंपाउंड को तोड़ना है जो आमतौर से लेस यूजफुल होते हैं। दूसरी बात क्या हाईलाइट हो रही है कि हाइड्रोकार्बन होते हैं, एवं किसी भी कंपाउंड को तोड़ने की बात नहीं, और पर्टिकुलरली कौन से हाइड्रोकार्बन होते हैं बोलो, अल्केन्स।
Large.
और फिर उनको तोड़कर हम जो है वो स्मॉलर क्या बनाते हैं, हाइड्रोकार्बन बना लेते हैं, जो यूजुअली क्या होते हैं, ज्यादा यूजफुल होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे एक 50 कार्बन का कंपाउंड हमें क्रूड ऑयल से मिल गया। अब 50 कार्बन के कंपाउंड का मा-, मान लो कि डायरेक्टली कोई यूजेज नहीं है, डायरेक्टली कोई यूटिलाइजेशन नहीं है। अब जब डायरेक्ट कोई यूटिलाइजेशन नहीं है तो हम क्या अचार डालेंगे? बिल्कुल नहीं। हम उस क्या 50 कार्बन के कंपाउंड को तोड़ दें 10-10 या 8-8 वाले कंपाउंड में, तो 8 कार्बन का जो गैसोलीन है, जो पेट्रोल है, क्या वो ज्यादा यूजफुल नहीं होगा? बोलो भाई,
Yes, sir.
Yes, sir.
बिल्कुल होगा। ठीक हो गया। तो क्रैकिंग का डेफिनेशन बिल्कुल नाम से ही वाजे है कि क्रैकिंग वो प्रोसेस है बच्चे जहां पर एक बड़े कंपाउंड को हम तोड़कर छोटे कंपाउंड्स बनाते हैं। अब क्रैकिंग में दो तीन बातें जल्दी जल्दी समझनी है। पहली चीज जो क्रैकिंग में कंडीशन है वो याद रखिएगा, नोट के फॉर्म में लिखवा रहा हूं कि क्रैकिंग के लिए जरूरी है कि cracking is always done in absence of oxygen. ये जो हम कंपाउंड को ब्रेक करेंगे ऑक्सीजन के एब्सेंस में करेंगे। क्या मतलब? कंपाउंड को हम असल में ब्रेक करते हैं हीट करके, थर्मल ब्रेकडाउन। तो नॉर्मली अगर ऑक्सीजन एयर इज एयर होगी तो आप जानते हैं एयर की प्रेजेंस में तो कंपाउंड फिर गर्म नहीं होगा बल्कि वो कंबस्ट हो जाएगा।
Combust.
यस और नो?
भाई एयर अगर कहीं ऑर्गेनिक कंपाउंड मौजूद होगी फिर तो कंबशन हो जाएगी ना। हेलो, बात आ रही है समझ में?
जी सर, जी जी समझ आ रही है।
सर।
आवाज आ रही है सर।
हमेशा क्रैकिंग के लिए हमेशा, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड में हम ये ऊपर क्या पढ़ के आए हैं वेस्ट, कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड को जब हम जलाते हैं, यानी एयर की प्रेजेंस में जब गर्म करते हैं तो वो जल जाता है। जलने का मतलब क्या, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर बना लेता है। और यहाँ पर हम उसे तोड़ना चाहते हैं, जलाना नहीं चाहते, तोड़ना चाहते हैं। तो तोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, ये जरूरी है, मैंडेटरी है कि ऑक्सीजन को यहाँ पर हम एलिमिनेट करें, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हीट करें। Cracking is always done in absence of oxygen, ठीक है जी, पहली बात। दूसरा, क्रैकिंग की जो दूसरी बात है वो क्या है, इसका जो पेपर टू में आता भी है कि इसका यूजेज क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है। तो क्रैकिंग बच्चों तीन पर्पस के लिए की जाती है, to produce smaller
Alkane,
alkanes, to produce smaller alkenes and to produce
smaller alkene, hydrogen gas.
Hydrogen gas.
Hydrogen gas. तीन पर्पस हैं। आप यूजफुल अल्केन, यूजफुल एल्कीन्स और हाइड्रोजन गैस बना सकते हो। और यूजुअली क्रैकिंग जो कर रहे होते हैं वो हम कर रहे होते हैं अल्केन की। अल्केन को क्रैक करके छोटे अल्केन या एल्कीन या हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। अच्छा, इसमें जो है, इस कैसे करना है, तो बेसिक प्रिंसिपल क्या है बच्चों कि हीट करना है। लेकिन मैंने क्या बताया, हीट करना है in absence of air, absence of oxygen में करना है, एब्सेंस ऑफ एयर में करना है, वरना क्या होगा, Exam में पूछता है अगर एयर एलिमिनेट नहीं की तो लाइबा क्या होगा, अयान क्या होगा,
Combustion.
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 Absence of air क्यों जरूरी है अवेश शाहिद? टू अवॉइड।
तो सर ये वैक्यूम में करेंगे?
जी बेटा,
हाँ
वैक्यूम में करेंगे।
जी बेटा, वैक्यूम क्रिएट करेंगे और उसके बाद करेंगे, ठीक है, ये हो गई शर्त। अब उसके बाद जब इसको हीट कर रहे होते हैं ना, तो हीट करने में एक तो होता है कि हम प्योर हीट करें, अगर प्योरली हीट करें तो फिर इसको कहते हैं थर्मल क्रैकिंग। लेकिन ज्यादातर हम क्या करते हैं, क्योंकि हीट अगर सिर्फ हीट पर रिलाई करें तो बहुत टेम्परेचर देना पड़ेगा, तो इसलिए बहुत सारी जगह पर जब हमें कोई कैटलिस्ट मिल जाता है, और आप ओ लेवल्स में मेरे साथ पढ़ चुके हैं कि कैटलिस्ट क्या होता है, इट्स अ सब्सटेंस जो कि रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाता है, फीजिबिलिटी को बढ़ाता है, एक्टिविटी लेकर आता है। तो बाज़ हम क्या करते हैं, हीट तो करते हैं, लेकिन वेरी गुड, हीटिंग के साथ साथ हम कैटलिस्ट भी ऐड कर देते हैं, तो फिर ये क्रैकिंग ज्यादा फीजिबल हो जाती है, and we call this cracking catalytic cracking. Nabiha क्या कहते हैं बेटा, परिया? कैटालिटिक क्रैकिंग। और कैटालिटिक क्रैकिंग ज्यादा फीजिबल होती है क्योंकि इसमें एनर्जी कम खर्च होती है। और जो दो कॉमन कैटलिस्ट हैं, ये एमसीक्यू में आता है, वो SiO2 और Al2O3 हैं, जो कि एज अ क्रैकिंग कैटलिस्ट इस्तेमाल होते हैं, ठीक है जी। ये नाम आपको पता होना चाहिए, Al2O3 aluminium oxide और सिलिकॉन ऑक्साइड यानी सैंड, ये दो catalyst commonly as a cracking agents इस्तेमाल होते हैं।
ठीक है जी, तो फिर से विजिट करते हैं। क्रैकिंग क्या है? इट्स अ प्रोसेस जहां पर एक बड़े हाइड्रोकार्बन को छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, छोटे कंपाउंड में तोड़ देते हैं। इसको हीट करके तोड़ा जाता है और ऑक्सीजन को एलिमिनेट किया जाता है। एब्सेंस ऑफ एयर में होता है ये काम। यूजेज क्या है? इससे छोटे अल्केन, छोटे अल्कीन और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। और इसको करने में या तो प्योर हीट का इस्तेमाल होगा तो फिर थर्मल क्रैकिंग कहलाएगी, और अगर कैटलिस्ट का साथ इस्तेमाल होगा तो फिर ये कैटालिटिक क्रैकिंग कहलाएगी। और कौन से दो फेमस कैटलिस्ट हैं जो आमतौर से इस्तेमाल होते हैं बेटा बोले? SiO2 and Al2O3। Please अपने पास नोट कर लिया तुम लोगों ने? लाइबा, रुमैसा,
Yes, sir.
मुजना, नबीहा, सारा सुल्तान, बेटा क्लियर है सबको?
जी सर।
Yes sir.
आखिरी बात देख लो क्रैकिंग में। अब क्रैकिंग में लिखा हुआ इस तरह से बात ना रिएक्शन आ जाता है और बच्चे खामा खामे घबरा जाते हैं, कोई घबराने की बात है नहीं। लिखा हुआ आ गया C twelve H twenty six और यूं लिखा हुआ है सी थ्री एच एट और यूं लिखा हुआ है और यूं लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ होता है बाज़ दफा, या यूं लिखा हुआ होगा कि two moles of this compound.
हाँ।
तो वो कंपाउंड पूरा करना होता है। भाई बताएं कैसे पूरा करेंगे? कॉमन सेंस है तो पूरा हो जाएगा। भाई C twelve H twenty six को क्रैक कर रहे हैं, एक कंपाउंड बन रहा है सी थ्री एच एट और दूसरा जो कंपाउंड बन रहा है उसके दो मोल्स बन रहे हैं। तो क्या करना होगा? आपने देखा भाई सी बारह में से तीन कार्बन तो इधर चले गए, तो रह कितने गए?
नाइन।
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 जिसको ये मैंने हाइपोथेटिकल क्वेश्चन बनाया था, उसको ऐसा करना सी टू एच सिक्स कर लेते हैं। तो ये सी टू एच सिक्स, दो कार्बन उधर चले गए तो पीछे कितने रह गए? टेन।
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 और हाइड्रोजन कितने रह गए? हाइड्रोजन कितने रह गए भाई? छब्बीस थे, छह चले गए, कितने रह गए? ट्वेंटी। ऐसा ही है ना? कार्बन दस रह गए, हाइड्रोजन ट्वेंटी रह गए। यस और नो? एक मिनट, एक मिनट।